आपको स्क्रीन पर एक कार्ड नज़र आ रहा है, पैम्पलेट है छोटा सा, उस पर एक फ़ोटो लगी हुई है, पतंग बनी हुई है जिस पे चाँद सितारे हैं, उर्दू में कुछ लिखा हुआ है और एक चरखी बनी हुई है। उर्दू में भी यही लिखा हुआ है, रईस मियाँ उर्फ नत्थू। तो रईस मियाँ आप हैं?
जी हाँ।
अच्छा, हम लोग यहाँ पे, नत्थू आपके बड़े भाई का नाम है, तो आपको शायद समझ में आ गया होगा हम लोग Manjha बनते हुए देखने के लिए आए हैं।
नत्थू हमारे बड़े भाई का नाम है। जी हाँ।
हर शहर की अपनी एक पहचान होती है।
किस सिलसिले में आज मांझे के चक्कर में आए और किसी के?
मांझे के चक्कर में ही आए हैं, अभी आप समझाइएगा कैसे बनता है। हर शहर की
देख लीजिए आप आपके सामने वो रखा हुआ है इसमें का फ़ोटो खींचे चावलों का बनाते हैं हम लोग।
दो मिनट थोड़ा सा हम बता दें कि हम कहाँ पे हैं, क्या कर रहे हैं, ना, फिर हम आपसे बात करते हैं।
हाँ हाँ बता दो
जी जी।
ठीक। हर शहर की अपनी एक पहचान होती है। Bareilly की पहच कई पहचानों में से एक है Bareilly का Manjha, बड़ा मशहूर है। ये Bakarganj इलाका है और यहाँ कई सालों से Manjha बनते आ रहा है, है ना।
हाँ Bakarganj है।
तो ये हमारे साथ रईस साहब हैं। कहाँ गए अब? चले गए? अरे नाराज़ हो गए क्या भाई?
कोई नहीं कोई नहीं नॉर्मली बात है ये तो नॉर्मली बात है ये तो।
कोई बात नहीं। हाँ, आपका नाम क्या है?
मेरा नाम अमित है।
अमित है। आप अभी हमें Chinese Manjha के बारे में कुछ बता रहे थे, आपसे बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले बात करते हैं ज़हीर मियाँ से। ज़हीर है या ज़मीर है?
जमीर खां।
ज़मीर खान, मैं कंफ्यूज हो जा रहा हूँ। ज़हीर आपके भाई का नाम है।
हाँ जहीर भाई।
तो ज़मीर मियाँ, ये कब से कब से काम चल रहा है ये?
ये तो बहुत टाइम से चल रहा है। हम तो पचास पचपन साल की उम्र है हमारी, हम तो इस अपने उम्र से पहले देख रहे हैं, काफ़ी टाइम से देख रहे हैं इसको।
इसे ये आपके परिवार में होता रहा है, आपके अब्बू करते थे या आपने ही शुरू किया?
मेरे बड़े भाई करते थे, बड़े भाई के बाद में हम लोगों ने शुरू करा।
कब शुरू किया बड़े भाई ने?
बड़े भाई ने तो हम जब छोटे छोटे थे, जब से हम देख रहे थे, उन्होंने काम शुरू किया।
आप जब छोटे छोटे थे। आप कब से देख रहे हैं? लगभग कुछ उम्र ध्यान है आपको?
आ, कम से कम हमारे यहाँ हो गई तीस साल से ऊपर ही काम करते हुए हो गई होंगे हम लोगों को।
तीस साल। तो आ, आपने कब से काम करना चालू किया?
मैंने पंद्रह सोलह साल की उम्र से काम शुरू किया था।
पंद्रह सोलह साल। और अभी आपकी उम्र क्या होगी?
अब मेरी चौवन पचपन साल की उम्र है इस वक्त।
मतलब लगभग चालीस साल से आप काम कर रहे हैं। तो कै, कैसे, क्या हमें थोड़ा सा प्रोसेस समझाएंगे क्या कि Manjha बनता कैसे है? धागा आता है, धागे के ऊपर Manjha बनाते हैं?
ये धागा आता है इसका, धागे से हाँ, फिर इस पर थोड़ा मसाला चढ़ाया जाता है।
ये धागा है।
एक जब हाँ ये धागा आता है उससे वहाँ से लुधियाना से।
ये धागा कहाँ से लेते हैं?
हम्म हम्म।
लुधियाना से धागा आता है। फिर इस पे मसाला चढ़ाते हैं।
हाँ, इस पर मसाला चढ़ाते हैं फिर।
जैसे ये लोग जो कर रहे हैं, ये लेप रहे हैं कुछ,
हाँ ये इसी पे हो रहा है।
हाँ हाँ, ये यही मसाला है, ये मसाला ही चढ़ा रहे हैं इस पर।
ये मसाला चढ़ा रहे हैं। तो हमें बता सकते हैं कैसे मसाला बनता है?
हाँ
हम जब बचपन में छोटे थे, जब पतंग उड़ाया करते थे, अब तो थोड़ा कम हो गया, तो हमें नाना प्रकार की विधियां पता चलती थी यहाँ वहाँ से उड़ते हुए, चावल, कांच को पीसना, ये वो। तो आप
हाँ तो बस ये
का
और असली ऑथेंटिक Bareilly का Manjha बनता कैसे, आप समझाएंगे हमें थोड़ा मसाला कैसे बनता है?
वो ही है।
इसमें देखिए ये पाउडर है, ये सफ़ेद पत्थर है, ये पाउडर है, ये
ये शीशा है।
ये किस चीज़ का पाउडर है?
ये पाउडर है, पाउडर।
शीशा है। पाउडर है।
शीशा है मतलब।
हाँ, शीश कांच को बारीक नहीं है, ये कांच को नहीं है, ये पत्थर है, ठीक है, कांच नहीं है।
अच्छा, जो कांच को बारीक पीसना होता है वो यही है, शीशे। हाँ।
कांच तो जब काफ़ी टाइम से हल्के हल्के बंद कर दिया है।
अच्छा, ये भाई फिर आप क्यों कह रहे हैं ये शीशा है?
नॉर्मल नॉर्मली अरे केवल
ये ये आता नहीं है, नहीं कुछ भी नहीं आता है इस काम के बारे में, ये पता नहीं है, ये ये खाली पतंग उड़ाते हैं बस।
चाइना के बारे में मालूम है नहीं?
मैं केवल लड़ाकू।
अच्छा।
हाँ।
जो करते हैं ये करते हैं।
आप केवल लड़ाते हैं तो आपको किसने बताया ये शीशा है?
हाँ जी। शीशा का मतलब क्या है?
ये पत्थर है।
ये पाउडर है।
अच्छा चलिए कोई बात नहीं।
ये पाउडर कुछ भी लगा
ठीक है आप बताइए ये क्या है? कौन सा पत्थर है ये कहाँ से आता है कैसे?
ये सफ़ेद पत्थर आता है सब यहीं से आता है। हकीम जी के यहाँ से ले लो मन्नी उन्नी लाल कहीं से भी ले लो हकीम के। फिर उसमें मेहनत होती है उसको पीसना पड़ता है कूटना पड़ता है मुझे।
पत्थर आता है बड़ा सा फिर उसको कूटना पड़ता है।
हाँ। हाँ कूटना पड़ता है फिर उससे छानते हैं कपड़े उपड़े से सब छानना पड़ता है ये। उसके बाद फिर ये रंग है ईसागोल है ये और मसाले हैं ये तज है समझे?
तो ये
ये सब चीज़ लगाना पड़ती है चावलों में।
क्या क्या है? ज़रा एक एक चीज़ बताइए पत्थर आया पत्थर को आपने पीसा ठीक है ये पिस के ऐसा हो गया।
हाँ।
कहाँ घर पे होता है पीसने का काम?
हाँ पीस के जाते हाँ घर पे भी पीसते हैं और लोग लगे हुए हैं औरतें औरतें भी पीसती हैं मशीनें लगी हुई हैं। हाँ मशीनें लगी हुई हैं।
औरतें अपने घर की मशीनें लगी हुई हैं।
हाँ।
तो कहाँ वो भारत में ही मिल जाती हैं या
नहीं ऐसे ही वो चक्की वाली मशीन जो जिससे पहले आटा उटा पिसता था किसी ज़माने में वो है।
चक्की वाली? अच्छा अच्छा हाँ। और और क्या चीज़ें हैं? वो डब्बे में क्या रखा है उन दो डब्बों में?
ये डब्बे में इसमें भी सामान है मसाला है इसमें। ये तज ये तज है।
क्या है? थोड़ा सा बताइए थोड़ा।
थोड़ा बता दो।
इसमें ये है देखिए ये पाउडर है सुरमई पाउडर।
ये सुरमई पाउडर।
हाँ।
कलर आता है उससे मांझे में।
कलर ये बस कलर के लिए है।
जी जी नॉर्मल।
अच्छा और क्या है उस डब्बे में?
इससे ये है ये वो है तज।
ये भी कलर है।
इससे Manjha बारीक होता है।
इससे बारीक होगा।
बारीक होता है मतलब?
तज है ये हाँ बारीक होता है। सफ़ाई आती है बारीक होता है। गंदगी नहीं होती है मांझे के अंदर।
अच्छा क्या चीज़ है वो चीज़ तो बताइए।
तज है।
तज।
हम्म,
अच्छा जैसे लोकल किसी दूसरे शहर में कोई देख रहा हो उसको ऐसे आपके जैसा Manjha बनाना हो तो ये सब चीज़ें कहाँ से मिलेंगी उसको?
हम्म। ये सब यहाँ मिल जाती है हकीम जी के यहाँ मिल जाएँगे सब मकी हाँ हाँ।
तो हकीम जी के यहाँ तो यहाँ मिल जाती हैं वहाँ पे कैसे मिलेंगी किसी शहर में?
वहाँ वहाँ पे भी आपके यहाँ मिल जाएगी लेकिन इसका मालूम करना पड़ेगा कि हमें तज ईसा गोल पाउडर ये चीज़ दे दो।
हाँ मतलब इसको बोलते क्या है? तज तज को हर जगह तज ही बोला जाता है।
हाँ तजी बोला जाता है उसको।
आपने और जगहों के Manjha बनाने वालों से बात की है क्या? मतलब कभी ऐसा रहा है मुलाकात हुई हो कि अच्छा तुम कैसे बनाते हो देखते हैं।
नहीं नहीं हमारे यहाँ ही बनता है और तो कहीं बनी नहीं रही आज ज़्यादा।
हाँ।
यहाँ से अच्छा वैरायटी कहीं नहीं बनती है।
यहाँ
क्या यहाँ से अच्छी कहीं नहीं बनती है? और और कहीं नहीं?
सबसे बढ़िया सबसे नंबर वन वैरायटी Bakarganj की Bareilly की है केवल।
अच्छा और थोड़ा बताइए इसमें क्या क्या रखा है? एक ही चीज़ खोल के देखते हैं हम लोग।
ये ये भी पाउडर ही है।
ये दूसरा पाउडर है या वही पाउडर है?
यहाँ ये सफ़ेद पाउडर है ये सफ़ेद पाउडर है।
मेन है।
ये ये वो सा पत्थर है एक सुरमई पत्थर आता है वो है ये सब अलग
मेन चीज़।
ये पत्थर है और वो पाउडर अलग है हाँ।
अलग है। हाँ हाँ।
और क्या है? थोड़ा सा जगह दे दीजिए भाई आइए आइए।
ये ईसा गोल है।
ये सब उनकी है।
ईसा गोल।
तो एक बात बताइए ये सब सब एक ही उसमें मिश्रण में मिलाते हैं या इन
हाँ ये थोड़ा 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 थोड़ी मात्रा में मिलाया जाता है। सब चीज़ थोड़ी थोड़ी मात्रा में। फिर उसको देखा जाता है मांझे में हाथ डाल के कि क्या धार कम है या क्या कम है तब हल्की हल्की चीज़ें हल्की हल्की ऐसी लगाई जाती हैं इसमें।
तो अच्छा इसमें भी बड़ा जैसे खाना बनाते हैं उसमें जरा सा जीरा डाल दिया तेल डाल दिया उसमें भी बड़ा कारीगरी वाला काम रहता तो ये कौन मिश्रण ये तैयार करता है फिर कौन देखता है कि ये सही?
हाँ। हाँ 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 बस हाँ कारीगरी वाले काम है। ये सब हम ही लोग देखते हैं हम ही लगवाते हैं देख के।
हाँ।
तो कैसे अंदाज़ा लगता है कि क्या कम रह गया या कुछ ज़्यादा करना?
इसको मांझा देखने के बाद पता चलता है।
ये तो लड़ाने के बाद पता चलती है।
मांझा देखने के बाद पता चलता है। अब जैसे ये तना हुआ है अब इसको हम जाके देखेंगे इस पर इस तरीके से देखना है हमें ये क्या आ रहा है।
हाँ। हाँ। इस पे माइक
ये देखा हमने यहाँ पर कि माया गंजा आ रहा है कारीगर से मेहनत बेचारा मेहनत भी कर रहा है उसके बाद भी सही नहीं हो रहा तो फिर उसमें थोड़ा रंग लगवा दो या कोई और चीज़ लग मसाला लगवा दिया या पाउडर लगवा दिया उससे फिर सही हो जाता है ये।
तो ये ये कौन फैसला लेता है कि क्या लगवाना है क्या बढ़वाना है?
ये हम लेते हैं फैसला इसका।
आप लेते हैं फैसला।
हाँ।
चलिए।
कारीगर भी लेता है कारीगर भी देखता है उसका भी काम है।
हाँ।
हाँ।
तो क्या करते हैं सबसे पहले वो मसाला तो आपने अलग बना के रख लिया। क्या किसी चीज़ में मिलाते हैं उस मसाले को? ये क्या रखा हुआ है?
ये चावल है।
चावल है।
हम्म।
तो इस कहाँ से लाते हैं ये वाला? वही चावल है जो हम खाते हैं?
हाँ हाँ वही चावल है ये। उसका हाँ उसका टूटा हुआ होता है ये निकला हुआ हाँ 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 पुराना।
जो हम खाते हैं? उसका टूटा हुआ होता है। तो मतलब उससे जो अलग कर देते हैं वो इसमें इस्तेमाल कर लेते हैं।
हाँ।
फिर इसको खाते तो इसीलिए बनाते होंगे ना?
हाँ।
कहाँ से लाते हैं? ये कुछ अलग स्पेशल बाहर से मंगाया जाता है?
नहीं नहीं सब ही सब ही मिलता है।
सब यहीं मिलता है।
हाँ सब यहीं मिल जाता है।
अच्छा ये चावल को तो नॉर्मल आपने पका लिया जैसे चावल पकाया जाता है कुछ जलाना मतलब ज़रूरी है या ये वाला जल गया है?
हम्म हम्म हम्म। नहीं नहीं जलाना ज़रूरी नहीं है बस जल गया है ये।
जल गया है।
हाँ।
अच्छा अच्छा। तो चावल पकाया फिर और वो मसाला बना लिया उधर पे।
चावल हाँ फिर फिर उसके नहीं नहीं इसमें नहीं है फिर अलग डाल के फिर वहाँ तैयार होता है बनता है वहाँ वहाँ यहाँ बनता है फिर।
चावल में ही इन सब मसालों को मिलाते हैं क्या? कहाँ पे बताइए थोड़ा सा आइए।
जैसे ये चावल ले लिए चावल लेने के बाद में सारी चीज़ें यहाँ पे रख दी।
हाँ।
उसमें थोड़े थोड़े जो है मिला के फिर चावल मिला के फिर उसको ये पाउडर डालते हैं ये वाला पाउडर डालते हैं फिर उसको हाथ से घिसते हैं इस तरीके से।
यहाँ पे हाँ। एक छोटा सा कुछ बना के दिखा सकते हैं क्या? हैं? थोड़ा सा दिख जाएगा तो समझ में आ जाएगा क्या बन रहा है कैसे बन रहा है। ये लिया चावल।
ये चावल लिए ठीक है?
हम्म हम्म। बैठ जाइए आप आराम से बताते चलिएगा क्या क्या मिला रहे हैं ना। क्या बता रहे भाई कान में?
हट जाओ।
हाँ ये क्या ले लिया?
ये पाउडर है ठीक है?
आराम से कोई जल्दी नहीं आप आराम से बैठ जाइए।
हाँ ये ये लिया देखिए।
ऐसे बनाते बैठ जाइए आप आराम से।
सरकरी है सर
चलिए भैया जगह दीजिए। हाँ।
आप भी बैठ जाइए।
हाँ। चावल लिया इसमें सफ़ेद ये पत्थर वाला पाउडर मिला लिया।
अब ये इसमें से ये थोड़ा हाँ ये ये तज डाल दी
इन्हें मालूम नहीं है।
टच टच काजू फल।
ठीक है?
बस खोलो भी ऐसे डालो खोलो भी खोलो भी डालो।
हाँ ये डाल दी तज थोड़ी ये डाल दी। थोड़ा
थोड़ी सी भैया हवा आने दीजिए थोड़ा सा जगह दीजिए हाँ।
हट हट
थोड़ा थोड़ा रंग उठाइए रंग।
कर रहे हैं कर रहे हैं तो।
तज मिला दी अब पाउडर मिला के।
हाँ अब ये ऐसा गोल ले लिया।
ईसाबुल खाने वाला बता दीजिए।
ये खाने वाला है ऐसा गोल।
वो बता रहे हैं
ये लैट्रिन फैट्रिन के काम में भी आता है अगर दस्त उस्त हो जाए लैट्रिन आती हो तो उसमें से भी इस्तेमाल कर लिया जाता है इसको।
हाँ हाँ हाँ। अगर किसी का जेरी जी किसी को अगर कॉन्स्टिपेशन वगैरह हो रहा हो
हाँ हाँ
ऐसा गोल मिला लिया ठीक है।
हाँ उसकी उसकी इसकी भूसी भी आती है
इससे क्या होता है?
इस जे मांझे को साफ़ करता है।
ये साफ़ करता है उसको।
साफ़ करता है मतलब?
हाँ जैसे पेट को साफ़ करता है वैसे इसको साफ़ करता है मांझे को।
हाँ। अरे वाह ये तो हम्म।
हम्म ये डाल दिया हाँ
तज मिला लिए पत्थर वाला पाउडर और इसा गोल।
ऐसा गोल
हाँ।
और रंग है।
रंग दे दिए रहा था।
रंग है
रंग कौन से?
रंग।
रंग उठा।
अब जौन सा भी जैसे कलर बनाना है तो बनेगा।
हम्म। हम्म। अलग अलग कलर के हिसाब से हाँ।
हाँ
बाकी सब सब सभी मांझे में मिश्रण यही रहता होगा बस रंग सबका अलग
हाँ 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 हाँ।
हाँ रंग सब अलग अलग।
अलग रहता होगा है ना? जैसे यहाँ कौन कौन से लाल रंग है गुलाबी है
अब ये देखिए ये गुलाबी रंग बन
ये
ये गुलाबी
गया।
गुलाबी निकला रंग।
रंग मिला लिया।
हम्म। अब ये इसको इस तरीके से ऐसे करके पीसा जाएगा सब।
तो ये ऐसे सूखा ही रहता है या इसमें थोड़ा पानी वानी भी तो मिलाते होंगे।
पानी उनी नहीं मिलता, पानी पानी मिलेगा ख़राब हो जाएगा।
पानी मिलाएँगे खराब हो जाएगा।
हाँ ख़राब हो जाएगा ये।
लेकिन वहाँ पे तो जिससे वो मांझे को वो कर रहे हो थोड़ा सा गीला लग रहा है।
नहीं नहीं गीला नहीं होगा।
इसको ऐसे ही करते जाएँगे तो बनेगा।
हम्म, हाँ ऐसे करते जाएँगे पर ये टाइट हो जाएगा सब।
हाँ वो तो रहा है थोड़ा थोड़ा।
हाँ सब टाइट हो जाएगा, इसमें सब अंदर आ जाएगा सीधा तो सब टाइट हो जाएगा ये पाउडर।
हम्म। अच्छा लगभग अंदाज़ा कितना होगा कि कितना चावल लें तो कितना वो पत्थर वाला पाउडर लगे कितना तज हाँ।
करीब पावर लो चावल चाहिए, फिर वो पाउडर वाउडर चाहिए, आधा एक किलो पाउडर लगता है, तब लुद्दी अपने हाथ में फुल सही हो जाती है पूरी।
हाँ। हाँ। अभी तो आप ये छोटी बना रहे हैं तो वहाँ वैसे ठीक है।
हाँ हाँ।
और क्या मिलाते हैं? और वो उसमें क्या क्या रखा हुआ है? वो सब भी मिलाते होंगे?
नहीं तो रंग उंग है सब है जी, और ये है।
अलग अलग रंग है।
हाँ हाँ ये है ये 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 टाइट करता है इसको लुद्दी को थोड़ा।
और ये भी टाइट करता है ये वाला भी।
अच्छा कुछ चीज़ें जो हैं जो टाइट करती हैं कुछ चीज़ें उसको साफ करती हैं।
हाँ ये बोरिक है, बोरिक है सर, बोरिक बोरिक जो कैरम के ऊपर चलता है वो है बोरिक ये।
बोरी का? हाँ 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 हाँ। बोरिक एसिड क्या क्या बोलते हैं उसको?
हाँ हाँ
बोरिक पाउडर हाँ। ठीक है ठीक है। बोरॉन का कुछ वो होता है
जरा ये बताया ना अच्छी
हाँ।
मेरे ख्याल से जिनने केमिस्ट्री पढ़ी है।
क्वालिटी का माने जो बनता है वही।
क्या बता रहे हैं?
नहीं भाई उस्ताद को बता रही हूँ उस्ताद बताएँगे।
क्वालिटी पूछ रहे हैं, क्वालिटी कह रहे हैं, वो क्वालिटी बताओ नहीं।
हाँ। हाँ बताइए क्वालिटी बताइए।
हाँ जैसे एक क्वालिटी दुकानदारी की होती है, एक थोड़ी मैदान में उड़ाने वाली होती है, एक छतों की उड़ाने वाली होती है, तो ये मैदान वाली क्वालिटी है।
हम्म। हम्म। ये मैदान वाली क्वालिटी है और छत वाली क्वालिटी में क्या अंतर है?
हाँ उसमें थोड़ा नीचा रहता है।
कम पहना रहता है वो है?
हाँ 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 हाँ
कम धारदार रहता है क्योंकि छत पे रिहायशी इलाका रहता है वो तो है ना इस हिसाब से।
हाँ।
अच्छा एक और Chinese Manjha बड़ा चर्चा में रहता है तो उसका उसका क्या खेल है? उसमें क्या अलग रहता है इससे?
उसमें एक तो लोहे का बुरादा उरादा पड़ता है, एक तो वो वैसी मजबूत है बहुत, उसमें फिर हाँ उसका बहुत ही मजबूत है, उसका धागा ही मजबूत है, प्लास्टिक है वो तो।
हाँ क्या उसका धागा मजबूत रहता क्या कैसे मजबूत रहता है? हाँ प्लास्टिक है।
हाँ उसमें अगर कोई जानवर फंस जाए, कुछ भी फंस जाए,
जैसी टूट जाएगा।
ये कॉट ये तो कॉटन है ना?
हाँ ये तो कॉटन है, उसमें अगर कोई भी जानवर या कोई फंस जाए
जैसी टूट जाएगा। वो वाला नहीं
हाँ।
तो वो टूटता नहीं है।
कपड़ा बनता है इस वाले धागे से कपड़ा तक
हाँ इसमें अगर आप तेज़ी में गाड़ी भी लेके आएंगे और इसमें घुस जाएंगे तो कटेगा नहीं कहीं से भी, टूट जाएगा ये सब धागा, टूट जाएगा, वो टूटेगा नहीं, वो एक लड़ भी है तो टूटेगी नहीं वो।
हाँ। टूट जाए। टूटे।
हाँ और वो कहीं से भी काट देता है, बहुत बुरी तरीके से काटता है वो।
फिर वो बनता कैसे है? मान लीजिए उसकी तो लट वही धागा ही बहुत मजबूत है और
अब उसके बारे में तो हमें नहीं मालूम वो कैसे बनते हैं, क्या करते हैं वो लोग, कैसे बनाते हैं।
तो कहाँ यही चाइनीज़ धागा तो नाम पड़ गया लेकिन चाइना में थोड़ी बन के आता होगा यहीं कहीं बनता होगा।
अब यहीं बरे यहीं बनने आए लोग, कहीं दिल्ली उल्ली में बनने आए हैं, दिल्ली गाजियाबाद वगैरह।
दिल्ली में बनता है।
हाँ
हाँ।
पहले काफ़ी कुख्यात था, प्रख्यात भी था कि
नहीं, जब से जब से चाइना मांझा आया है, जब से आप इतिहास उठा के देख लें, जब ही से लोग कटे। नहीं, इससे पहले से ये काम चल रहा है, एक ज़माने से चल रहा है, आज तो किसी गर्दन कटी हो या कोई कटा हो तो बताओ।
आप अस्सी साल पहले जाए ना रिकॉर्ड में।
हाँ।
हाँ क्या रुक जाइए, इधर माइक पे बताइए।
बता दो, बताओ बताओ और क्या
अरे नहीं, आप इतना अच्छा बोल रहे हैं। अरे रुकिए रुकिए। क्या नाम है अपना, बताइए।
मेरा नाम फजल बेग है साहब।
फजल बेग।
जी।
तो ज़हीर जी आपके चाचा हैं?
जी मेरे चाचा हैं।
हाँ। क्या बता रहे थे, बताइए।
आप ये लाइलॉन मांझे की जो आप बात कर रहे हैं आप अस्सी साल पहले चले जाएँ वहाँ पे तो कोई भी हादसा नहीं होता था पहले। जब से ये लाइलॉन मांझा आया जब से हो रहा है ये हादसा। आप इस वाले धागे को ले लीजिए ये ये आपका टूट जाएगा। आप अस्सी साल पहले ना जाएँ आप पंद्रह साल पहले चले जाइएगा आप देख लीजिए इतिहास उठा के कि वहाँ पे कोई हादसा हुआ है या नहीं हुआ है।
अधिकतर हादसे तो हमें जो सुनने को मिलते हैं वो ट्रैफ़िक की वजह से, चलती गाड़ियों की वजह से। तो अस्सी साल पहले तो मैं सोच रहा हूँ कि गाड़ियाँ थोड़ी सी कम होंगी।
आप आप पंद्रह साल पहले चले जाइएगा वहाँ पे तो तब तो नहीं था ऐसा।
हाँ।
जब से लाइलॉन मांझा आया जब से ऐसा हुआ है।
कब से आया ये मांझा?
लाइलॉन मांझा आए हुए हो गया पंद्रह बीस साल।
वही चाइना वाले को लाइलॉन मांझा बोल रहे हैं।
हाँ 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 लगभग ऐसी हो गया आठ नौ साल उसे आए हुए जब से ये प्रॉब्लम आ रही है।
हाँ। अपने यहाँ कहीं बनता है यहाँ Bareilly में?
अपने यहाँ कहीं नहीं बनता है।
हाँ।
सब गाज़ियाबाद में दिल्ली में बनता है आपके।
अच्छा। तो एक बात बताइए, आप बता रहे थे यहाँ पे पुराने उस्ताद हैं जो कई सालों से मांझा बना रहे हैं। सबसे पुराने उस्ताद कौन है जिसका बहुत फ़ेमस नाम हो जाए?
रफ़न उस्ताद हैं जिन्होंने ये काम निकाला है भाई।
रफ़न उस्ताद।
जी।
कहाँ है उनका घर यहाँ पे?
उनका घर तो आगे होगा मुझे पता नहीं है।
ये Bareilly का Bakarganj इलाका है, हैं?
हाँ ये Bakarganj इलाका।
और Bakarganj में ही उनका घर है।
Bakarganj में नहीं है उनका घर।
कहाँ पे है? मतलब जैसे रफ़न रफ़न उस्ताद का किसी को खरीदना अभी मिलता है उनका मांझा?
शायद जखीरे में है। हाँ उनका बेटे बनाते हैं शोएब भाई।
शोएब भाई बनाते हैं। तो कहाँ से मिलेगा उनको?
हुसैन बाग में जाइएगा आप वहाँ पे उनके अड्डे हैं।
हुसैन बाग में उनके अड्डे हैं। और अपना ये क्या बताया कितने साल से शुरू हुआ ये काम?
ये काम तो अस्सी साल पुराना काम है।
ये अपने यहाँ पे ये जो बन रहा है यहाँ पे अपने घर वालों ने जो शुरू किया है।
हाँ। जी जी।
आप कब से देख रहे हैं?
मैं तो अभी आ गया हूँ भाई एक दो साल से ज़्यादा नहीं। मेरे मेरे वालिद साहब देखते हैं बहुत पुराने टाइम से।
एक दो साल से? आपके वालिद साहब देखते हैं।
जी।
उन्हीं का इंतकाल हुआ है?
नहीं इंतकाल नहीं हुआ भाई वो हैं।
अच्छा वो आपके चाचा हैं। अच्छा तो ये बताइए इससे पहले आप आ, मैं क्या आपसे आपकी उम्र पूछ सकता हूँ आप लगभग कितने साल के हैं?
Twenty five year.
Twenty five year के हैं। तो आप इससे पहले पढ़ाई करते थे कुछ और काम देखते थे क्या करते थे?
पढ़ाई करता था सिर्फ़ और कुछ नहीं करता था।
किस चीज़ की पढ़ाई की आपने?
मैंने साइंस पढ़ी थी।
साइंस पढ़ाई की? अरे वाह मैंने भी साइंस पढ़ाई की है। तो कहाँ से पढ़ा है आपने साइंस?
इस्लामिया इंटर कॉलेज।
बीएससी की बात कर रहे हैं?
नहीं बीएससी नहीं मैंने इंटर करके पढ़ाई छोड़ दी थी भाई।
इंटर करके पढ़ाई छोड़ दी थी।
जी।
हम्म, कुछ और काम देखने लग गए थे?
अब ये यहीं पे आने लगे भाई।
यहीं पे आने लग गए थे। तो इंटर तो आपने शायद थोड़ा पहले किया होगा सत्रह अठारह की उम्र में हैं?
जी जी।
फिर बीच में?
बीच में क्या ऐसी मस्ती करते रहते थे फिर अब इस काम में आ गए हैं और कुछ नहीं भाई।
हम्म। तो ऐसा पहले से था कि ये करेंगे अपन?
मूड में तो नहीं था लेकिन करना पड़ेगा। अब जब वालिद साहब करना है तो हमें तो करना ही पड़ेगा। उनके उनके बाद देखने वाला भी तो कोई होना चाहिए।
आपने कुछ सोचा था अपने लिए?
नहीं, मैं कुछ नहीं सोचा था भाई। मैं मैंने तो यही सोचा था कि मैं ऐसे ही रहूँगा ज़िंदगी भर,
मस्ती करेंगे।
बस।
फिर कब कब आपकी मस्ती को फिर थोड़े से
मेरी मस्ती पे बैन लग गया 2017 में।
2017 में मस्ती में बैन लग गया, ऐसा क्या हुआ 2017?
शादी हो गई 2017 में मेरी।
अरे भाई भाई भाई, आपकी शादी हो गई 2017 में। तो बच्चे?
एक बेटी है मेरी,
एक बेटी है, स्कूल जाती है, कितने साल की है?
अभी नहीं तीन साल की है भाई।
तीन साल की है।
जी।
क्या इरादा है फिर बेटी को लेकर?
बेटी को पढ़ाएंगे, अच्छा अच्छी परवरिश देंगे उसको, सब कुछ करेंगे भाई,
हम्म,
उसे अच्छी तालीम देंगे, अच्छे स्कूल में पढ़ाएंगे उसे, और क्या।
हम्म।
बड़ा होकर जो वो बनना चाहे वो बन सकती है, इजाज़त है उसे।
जो बनना चाहे वो बन सकती है। अच्छा, बहुत लोग तो ऐसे बताते हैं जैसे कि अ, लड़कियों को हद में रहना चाहिए, घूंघट में रहना चाहिए, दहलीज पार नहीं करनी चाहिए।
नहीं, वो करना चाहिए, ये सारे काम करना चाहिए, लेकिन एक एजुकेशन भी ज़रूरी है ना।
हाँ।
अगर आप वो नहीं करोगे तो फिर आप समाज के साथ कैसे चल पाओगे भाई? समाज के साथ आप कैसे चलोगे अगर अगर घूंघट में ही रखते रहोगे तो?
हम्म।
बच्चों को एजुकेशन नहीं दोगे तो ऐसे कोई ना चलेगा।
वक्त के साथ बदलना पड़ता।
वक्त के साथ सबको बदलना पड़ेगा।
हम्म। लेकिन फिर भी अभी ऐसे काफ़ी परसेंटेज में हैं ऐसे लोग, आपको ऐसे बोलते नहीं या चेताते नहीं हैं कि लड़कियां ऐसी मर्यादा में रहनी चाहिए या हद में रहनी चाहिए?
नहीं, रहने चाहिए, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि नहीं रहना चाहिए, कि ऐसा भी नहीं है कि वो अपने अपने फादर की इज्जत नहीं कर रही हैं, कि वो अपने, ऐसा भी नहीं होना चाहिए जैसे कोई उनका भाई जा रहा है या चाचा जा रहा है कि उन्हें भी देख के अनदेखा करें, ऐसा भी मैं नहीं कह रहा हूँ।
लेकिन अभी तो आप क्या नहीं नहीं हाँ लेकिन किसी तरीके के बंधन में उनको नहीं रखना,
हाँ, अगर वो पढ़ने की अगर वो पढ़ना चाहती हैं, वो दीनी प, दीनी पढ़ाई हो या आपकी ये दुनियावी तालीम हो, वो सब करना चाहिए अगर वो पढ़ना चाहती हैं तो।
जैसा वो करना चाहें। अरे वाह, बड़ी उन्नत सोच है आपकी। और क्या कर रहे हो यहाँ, क्या नाम है, नाम बताओ।
और भाई साहब।
अरे भाग गए, बताओ। आप भाई साहब बड़े उत्साह से बता रहे थे कुछ कुछ चीज़ें,
मैं क्या चीज़ बताऊं, मैं तो कुछ नहीं बता सकता आपको।
क्यों आप कुछ क्यों नहीं बता सकते?
और क्या,
आप यहाँ, आप यही काम देखते हैं?
मैं यही काम करता हूँ मांझे का ही।
अच्छा, आप अपने हाथ दिखा रहे हैं,
ये सब कटे हैं ये सारे,
कट गए हैं थोड़े थोड़े। फिर क्या इसमें कुछ घर जाके कुछ लगाते हैं?
इसमें नहीं कटे हैं ना, बस ऐसे ही खुला छोड़ देते हैं इनको।
खुला छोड़ देते हैं। लेकिन फिर ऐसे कभी हमने सुना है कि ऐसे कट what जाए तो कुछ इन्फेक्शन वगैरह हो सकता है।
ये है नहीं सब कटे हुए ये सारे, ये सारे ना तो इससे नहीं होता है।
कुछ नहीं होता। हम्म।
इन्फेक्शन वगैरह वो चाइना वाली डोर जो आती है ना, वो अगर हाथ में बैठ गई वो इन्फेक्शन कर देती है।
हाँ, चाइना वाली डोर बड़ी दिक्कत कर रही है। हाँ
जे जे डोर तुम्हारे हाथ में बैठ भी जाएगी जैसी चीज है, अब ऐसे काट लो तुम, इससे कुछ नहीं होगा।
ठीक है, ठीक। अरे आप काटिए मत भाई।
ये जे नहीं जाएगा, इससे कुछ नहीं होगा, ये कटेगा भी नहीं, इससे टूट जाएगा लेकिन कटेगा नहीं।
हाँ, कटेगा ही नहीं।
हाँ वो होता था तो घुस जाता इतनी देर में हाँ।
चाइना इतनी देर में घुस जाता। तो यहाँ कहीं यहाँ के मार्केट में बिकता होगा चाइना?
यहाँ कुतुब खाने हो रहा है
यहाँ कुतुब खाने उतब खाने सारी जगह।
यहाँ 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 बताइए। ऐसे आ जाइए आराम से आराम से ऐसे आ जाइए। कहाँ बिकता है चाइना वाला?
यहाँ कुतुब खाने सौकारा है और जैसे और इनाम मियाँ है मेहताब है सराय में इन इन लोगों के यहाँ बिकता है ये। समझ हाँ। इन लोगों के यहाँ बिकता है।
क्या बोल अरे तो आ, आप इतनी बुलंद आवाज़ में बोल रहे हैं भाई साहब।
हाँ नहीं इन्हीं के यहाँ यहाँ मास्टर हैं और हैं इन्हीं के यहाँ सब में बिकता है ये चाइना।
हाँ। अच्छा ये बताइए चलिए हमने वो मसाला तैयार कर लिया हमारी प्रोसेस अधूरी रह गई थी। ये ऐसे इस तरीके से इसको क्यों बाँध के रखा? बड़ा नीटली एक गाना भी है बॉलीवुड में सुलझा लेंगे उलझे रिश्तों का Manjha. तो बड़ा सुलझा हुआ Manjha है ये तो यहाँ पे बंधा हुआ है।
इसको इसलिए तान के रखा है ये ताकि ये लड़े जो है अलग अलग रहे हाथ में भरने में आसानी रहे परेशानी ना हो फटाफट भर जाती है ये इस तरीके से।
हम्म। ये तान के रखा है इसको है?
हाँ ढीला होगा तो इस पर मसाला नहीं लगेगा। हाँ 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 हम्म
तो वो मसाला तैयार किया रंग वंग मिलाया जैसे आपने वहाँ पे पट्टी पे बैठ के बात और फिर ये यहाँ पे एक जन इसको कैसे इसमें मसाला लगाते हैं दिखा सकते हैं क्या?
हम्म।
अ,
अभी दिखाया तो आपको।
एक बार जरा उसके स्टेप बाय स्टेप देख लेते हैं ना हम लोग हाँ।
जैसे ये है इसको हाथ में पकड़ा इस तरीके से हम ये भरते हैं यहाँ।
हाँ। हाँ।
ये हमने भर लिया इसको हाथ में ठीक है?
एक बार में कुछ ही डोर चुनते हैं।
हाँ बारह लड़े आती है एक बार में आधी आधी हाँ इसकी आधी रील की।
एक बार में बारह लड़े।
उसको हम इस तरीके से लगाते हैं फिर इस पर मसाला चढ़ता है।
हाँ।
अब मैं इस वक्त इसको लगा के दिखाऊँगा तो ये ख़राब हो जाएगा।
खराब हो जाएगा।
हाँ। हट जा बेटा ये।
कोई ऐसे खाली वाला Manjha नहीं है क्या कहीं पे धागा?
है?
कहीं खाली वाला नहीं है क्या?
ये खाली वाला है इधर है।
थोड़ा सा ये क्या कर रहे हैं ये चरखी से? ये क्या समेट रहे हैं?
ये हाँ ये लपेट रहे हैं इसको लप, इसको।
बाँध रहे हैं उसको?
ये अब इसको लपेट के रखेंगे ये ख़त्म कर रहा हूँ उतार रहे हैं इसको।
उतार रहे हैं।
हाँ उतार रहे हैं जी इसको।
ये तैयार हो चुका है।
हाँ ये तैयार हो गया।
कितना टाइम लगता है इसको बनाने में?
एक घंटा लगता है ती, एक तीन रीलों को।
एक घंटा मतलब उस समय नहीं शुरू से बताइए जैसे शुरू में आए पहले तो यहाँ तानते हैं धागा।
हाँ। ये तीन रील तने हुए हैं। ठीक है?
तीन दिन तना हुआ होगा।
हाँ तीन तीन रील तन तीन दिन तने हुआ नहीं रहेगा ये तीन रील तने हुए हैं। रील बोलते हैं हम इसको।
तीन रील तने हुए माफ़ कीजिएगा सुनने में हाँ।
हाँ ये तीन रील तने हुए हैं। हाँ हाँ। तो ये कम एक घंटा लगेगा इसको तैयार करने में तीन रीलों को।
हम्म। तीन रीलों को ऐसे तानने में एक घंटा लगेगा।
हाँ हाँ तारने में।
फिर फिर उसकी जो मड़ाई होती है वो तैयार करना मसाला उसका और फिर उसको इस पे लगाना तो उसमें कितना वक्त लगता है?
हाँ हाँ हाँ। करीब डेढ़ घंटा लग जाएगा सब इसको सारे काम करने में।
सारा ही क्योंकि एक बार में तो बारह ही आती हैं एक हाथ में है ना?
हाँ हाँ हाँ।
तो एक ही इंसान इसको करता है या पैर मतलब दो लोग आजू बाजू वाला?
दो लोग लगते हैं इसमें। एक सूतेगा हाँ एक सूतेगा इसको और एक फिर लपेटेगा।
सूते का लपेटे का मतलब?
जैसे एक तो इसको इस तरीके से सूतता है कारीगर है ठीक है?
इधर से हाँ।
फिर वो तैयार कर देगा सारे काम कंप्लीट कर देगा उसके बाद में लड़का फिर उसको चरखी पर उतारता है।
चरखी पे उतारता है लपेटता तो इसको सूखने का भी कुछ वक्त देना पड़ता होगा।
हम्म। हाँ सूखता है।
कितना कितनी देर लगती है?
हवा चलती हो तो दस पंद्रह मिनट में सूख जाता है और हवा नहीं है तो दस पंद्रह बीस मिनट ज़्यादा हो जाते हैं बस।
जैसे आम तौर पे आप लोग कितने बजे सुबह काम शुरू करते हैं और फिर सुबह छः बजे लग जाते और फिर ख़त्म कितने बजे होता है?
सुबह छः बजे लग जाते हैं हम लोग काम पे छः बजे पाँच बजे ऐसे आ जाते हैं। दो ढाई बजे तक सब खत्म हो जाता है।
दो ढाई बजे तक ख़त्म।
हाँ हाँ।
फिर रिलैक्स छुट्टी?
फिर छुट्टी हो जाती है।
अच्छा फिर और फिर घर जाके क्या करते हैं अपने बताइए।
फिर घर जाके अपने घूमते वामते रहते हैं आराम करते हैं बच्चों बच्चों में।
अरे वाह ये तो शाम तक ताकत नहीं बचती।
हाँ हाँ। इतना इतना गर्म हो
जी हाँ
आप भी यही काम करते हैं?
जाता है।
मैं करता था मैंने छोड़ दिया।
क्यों छोड़ दिया? मतलब वो आपका निजी फैसला है लेकिन थोड़ी सी मैं जानना
उस टाइम में मजदूरी भी बहुत कम थी गुजर नहीं हो पाता था।
हाँ।
और जब से ये चाइना आई जब से और दिक्कत आई। क्योंकि
चाइना आई तो वो तो चाइना वाला तो बैन है ना मेरे ख्याल से।
वो नहीं छुपा चोरी बिक रहा है। छुपा चोरी बिक रहा है। मतलब पैसे देके काम चल जाता है बहुत से लोगों का बड़े लोगों का मांझे के चाइना वाला तो बड़े ही लोग करते हैं। ये मजदूर टाइप का काम है। ये जी हाँ वो मशीनों का काम है ये मजदूरों का काम है हाथ भी कटते हैं सारी बातें होती हैं और पूरे दिन ये इसलिए नहीं कर पाते कि मतलब थक
चाइना वाला बड़े लोग बनाते हैं और ये
ये देखिए ये देखिए
जाते हैं करते करते।
ये क्या कौन सा वाला है?
क्योंकि ये चाइना वाला है।
ये चाइना है।
अरे तो हाथ पकड़ाएँगे तो हाथ कट
ये देखिए ये टूट नहीं सकता ये देखिए।
टूट नहीं सकता इतनी टाइट देखो इसे।
ये देखिए।
और इसमें करंट भी आ जाता है।
करंट भी आएगा तारों पर गिर जाएगा करंट
इसमें करंट आ जाएगा।
करंट आ जाएगा मतलब?
करंट भी आ जाएगा।
पक्का करंट आएगा।
ये तार पे तार पे गिर जाए लोहे के उस पर लाइट पे तो इसमें ये क्या है इसमें लोहे का बारूदा
लोहे का बारूद है उसमें लोहे का बारूदा मिलता है ना।
सैकड़ों ऐसी जगहें हैं जहाँ पर ये तार खुले हुए टंगे हुए होते
मिलता है।
क्या इसमें धातु है क्या?
हैं।
मतलब कुछ लोहा
इसमें लोहा की वो है।
इसमें लोहे का बारूदा मिला हुआ होता है।
हाँ?
लोहे का बारूदा।
लोहा।
लोहे का बारूदा मिला होता है उससे धार तेज होती है इसकी।
हाँ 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 हाँ।
हम्म।
कहीं तभी ये तारों को स्पार्क कर देता है फटाक से।
ये करंट भी लग जाता है इससे।
हाँ।
ये दबके का काम करता है जो रेशम में दबका होता है रेशम का दबका होता है उसमें भी मतलब अर्थ आता है करंट आ जाता है उसी तरीके का ये है बना हुआ।
हम्म। हम्म।
इससे बहुत दिक्कत है अस्कर पुलों पे गर्दनें कट जाती हैं कहीं कहीं कट जाती हैं। वैसे तो सलाह यही है कि जो लोग भी पुल पे गाड़ी चलाते हैं स्लो चलाएँ क्योंकि कहीं भी चाइना का मांझा उड़ लिया है गर्दन कटने में देर नहीं लगती है।
ये हमारा मांझा है ये हमारा कॉटन है डोर है ये देखिए ये
ये टूट गया और वो टूट नहीं सकता।
और आप ये तो धागा था इसको Manjha बनाते हैं तो मजबूती नहीं मिलती है।
हाँ धागा। वो भी टूट जाएगा मज़बूत रहता वो भी ऐसे
नहीं नहीं वो भी टूट जाता है वो भी टूट जाता है वो बहुत कमज़ोर रहता है।
चाइना वाले में दिक्कत ये है कि इसका जो बेस धागा रहता है वही प्लास्टिक का बना रहता है।
हाँ अब ये चीज़ जो है ये प्लास्टिक का बना हुआ है अब ये पानी से धुलेगा नहीं और जो हमारा वाला Manjha जो है पानी से बिल्कुल धुल जाता है।
हाँ।
ये देखिए ये ये हमारा वाला है ये सुता हुआ है।
सुताबा।
देखिए इसको लगेगा वैसे ही आप इस पे हाथ लगा के देखें।
है ढीला।
है है?
हम्म।
और ये देखिए टूट गया। अब इसको देखिए आप समझ ले देखें आप ये टूट नहीं सकता।
इसमें थोड़ा सा ये स्मूथ सा लग रहा है मतलब।
इसीलिए इसमें जानवर या कोई इंसान फंस जाता है तो ये घुस जाता है गर्दन में सटाक से।
हाँ। तो जो हम अखबारों में सुनते हैं एक पतंग का मौसम आता है खूब सारे पक्षी भी मरते हैं और जानवर एक्सीडेंट होते हैं।
हाँ, वो यही चीज़ होती है। ये सिर्फ़ चाइना है ये सिर्फ़ चाइना बाकी ये काम बहुत पुराना है मांझे का हाथ से बनने है और कभी कोई ये दिक्कत नहीं आई कहीं कोई गर्दन कटी हो या कोई पक्षी मरा हो कोई नहीं।
हाँ।
जब से ये चाइना आया है गर्दनें भी कटना शुरू हो गई और परिंदे ही मरने लगे क्योंकि जहाँ उलझ गया परिंदा वहाँ टंगा ही रहता है। ये फड़फड़ा के टूट जाता है ऐसे क्योंकि परिंदे के अंदर भी अच्छी खासी ताकत होती है जब वो उड़ता है तो वो हाँ ये सब चीज़ हिलगा देता है।
ये तो इस तरीके का अगर आपके पैर में कहीं पड़ा हुआ है और आप जा रहे हो आपका ध्यान नहीं पहुंचा तो आप उलझ के गिर सकते हो इससे। इसकी इतनी ताकत है और वो टूट जाएगा।
ये टूटेगा नहीं। टूटेगा नहीं टूटेगा
हाँ
टूटेगा नहीं।
नहीं गिर जाओगे और आपका अगर कहीं से भी कट गया तो महीनों के हिसाब से पकेगा।
वो टूट जाएगा। और जो पकाता है।
ये पकाता है क्योंकि लोहे के
पकाता मतलब घाव।
हाँ अब जैसे इस लड़के का हाथ देखिए ये कुदरत की खूबी है।
हाँ घाव रहेगा उसमें।
अरे ये
ये
पूरा
कैसे हो गया भाई?
ये खोल के नहीं देखा।
देखो खोल के ना दिखा।
अरे दिखा दो दिखा दो।
इसमें कुछ हो नहीं सकता।
इससे कोई फ़र्क नहीं है।
ये हमारे वाले तो कुछ हो नहीं सकता इसमें।
अरे सामने देखा यार ये
ये अपने ही वाले मांझे से हुआ है।
हाँ।
है कुदरत का निज़ाम भाई साहब कि रोज़ाना अभी हम मैं काम छोड़ा हुआ हूँ ये मेरा हाथ है। मैं अभी आज शुरू हो जाऊँ तो इतने ही कट जाएँगे जितने ये हैं एक ही दिन में। और रहेंगे इतने ही मैं चाहे सालों काम करूँ। ये एक ज़रिया बन गया है कि इससे ज़्यादा नहीं कटेंगे। जो मेरे फ्रेश हाथ है अभी मैं काम करूँ तो इसी की तरह कट जाएँगे।
तो कुछ ऐसे नहीं कर सकते हम लोग कि कुछ ग्लव्स
इससे कोई फ़र्क नहीं है।
नहीं कुछ नहीं
अभी
व्लव्स पहन के कर लें।
कुछ नहीं
कोई
कोई भी काम छोड़
कुछ नहीं।
फ़र्क नहीं पड़ता है।
देंगे सही हो जाएँगे ये तो।
खाना वाना हम मिर्चे
क्योंकि
मिर्चें जितनी लगा लो
मिर्चे सब खा लेते हैं।
हाँ।
सब खा लेंगे।
कुछ नहीं कोई फ़र्क नहीं है। इसमें कितनी मिर्चें लगा लो कोई फ़र्क नहीं है।
सब खा लेते हैं हम।
तो ये मतलब क्या नाम है भाई आपका?
ये बस पेट का ज़रिया बन गया है।
सारिक।
शारिक भाई यार फिर तो मुझे देखने में थोड़ा सा अजीब लग रहा है।
कोई फ़र्क नहीं है इससे।
हाँ।
अपने हाथ से ज़्यादा टाइट करके दबा दो कोई टेंशन नहीं है। ये ऊपर की खाल कटी हुई है कोई फ़र्क नहीं है इससे।
ये क्या लाल लाल ये खून है क्या है?
वो नहीं कलर रंग होता है वो रंग लग जाता है।
अच्छा रंग लग गया।
रंग लगते हैं।
रंग लग जाता है ये।
फिर इसके अलावा आपको दूसरे काम करने में कठिनाई नहीं होती?
ना कुछ भी कर सकते हैं।
नहीं नहीं कुछ भी।
कुछ भी कर सकते
कुछ भी मिर्चों का काम भी कर सकते हैं कुछ भी मिर्चें भी लग जाएँगी तो भी कोई फ़र्क नहीं है इसमें।
चावल भी खा सकते हैं मतलब चटनी उटनी डाल के खाते
चावल भी हाथ से ही खाते हैं हम।
कब से कर रहे हो शारिक भाई आप ये?
हैं।
हमें तो काफ़ी टाइम हो गया।
काफ़ी टाइम हो गया। तो जैसे बच्चे आप कितनी उम्र से कर रहे हैं लगभग?
है ही हुई दस साल हुई हूँ।
दस साल की उम्र से कर रहे हैं?
नहीं मतलब दस साल हो गए होंगे काम करते हुए।
दस साल हो गए आप कितने साल के हैं?
हमें हुआ उन्नीस साल का।
उन्नीस ओह तो नौ साल से कर रहे हैं। बताइए नौ साल जैसे बच्चा नौ साल का होगा।
नहीं नहीं मैं मैं अभी कर सीखा हूँ काम तो।
तो पहले भी आगे
काम तो अभी कर
हाँ।
कि ये काम वो काम निकला था कि उस टाइम में काफ़ी भुखमरी का दौर था मध्य का दौर था। तो गरीब लोगों के बच्चे जो थे इसमें लग जाया करे थे और उनको थोड़े बहुत पैसे खर्च के लिए मिल जाया करते ये काम ऐसा है जो जल्दी भी सीख जाता था बच्चा और जो काम वाला हुआ करता था वो कुछ बच्चों को मजबूरी समझ के दे दिया करता था। ठीक है।
भाई साहब आपका नाम नहीं पूछा आप बड़े दिलचस्प किरदार लग रहे हैं आपका नाम क्या है सबसे?
मेरा नाम मोबिन है भाई साहब।
मोमिन है।
जी।
मोमिन अभी आप क्या करते हैं?
मैं अब चादरें बेच रहा हूँ भाई साहब।
आप चादरें बेच रहे हैं अब।
हाँ।
अच्छा आप कब किया करते थे ये? आप मरी का दौर ही बता रहे हैं आपने लगता है एक लंबा दौर देखा है।
मुझे लगभग मतलब मैंने करीब इसको पंद्रह सोलह साल से ज़्यादा कराए हैं।
पंद्रह सोलह साल तक मांझे का काम किया आपने।
हाँ जी हाँ। और इसमें इतनी कमाई है कि आदमी सिर्फ़ अपना घर का गुजर चलाता है कारीगर लाइन का आदमी और बाकी इकट्ठा कुछ नहीं कर पाता है। क्योंकि तमाम रंग के घर में परेशानी है और आज तो ज़्यादा ही है। और सबसे मेन चीज़ ये है जब से ये चैनल निकल के आया
क्या कर दिया है मोदी सरकार ने?
मोदी सरकार ने क्या दिया आज ये बताओ? अभी तक किसी को कुछ नहीं दिया रोज़गार दिया नहीं है। उसने परेशानी के अलावा क्या दिया?
हर चीज़ महँगाई कर दी है।
किसी को महँगाई के हाँ जो चल रहा है अगर सड़क पे भी उसको भी टैक्स भरना पड़ रहा है।
क्या नाम है भाई आपका? नाम बताइए।
निज़ाम हाँ।
निज़ाम निज़ाम नाम है। निज़ाम आप भी मांझे का काम करते हैं?
हाँ करते थे।
हाँ।
मगर आज इतनी मजदूरी इंसान की नहीं है जितना अपना घर का चला सके खर्च। क्या बच्चों का पेट भर ले क्या अपना भर ले?
मजदूरी क्यों घट गई है? मजदूरी घट गई या महँगाई बढ़ गई है? क्या है?
महँगाई बढ़ाई है
महँगाई बढ़ गई महँगाई
हाँ।
महँगाई बढ़ाई।
महँगाई महँगाई बढ़ गई।
हाँ।
ये महँगाई मतलब इसी सरकार से बढ़ी है सब में ज़्यादा।
मजदूरी सही है।
हम्म।
सब में ज़्यादा इंसान परेशान किससे है? क्या इसी सरकार ने करा ज़्यादा से ज़्यादा? हाँ।
और क्या दिक्कत है आपको? जैसे महँगाई आपने एक समस्या बताई।
दिक्कत तो ये है इंसान को हाँ।
नहीं आपकी समस्या आप एक नागरिक हैं ना भाई आप बताइए कितने साल के हैं?
हाँ हाँ। मैं चौबीस साल।
चौबीस साल का आप वोट डालते होंगे है ना?
हाँ।
तो फिर आप आपकी कुछ समस्याएँ होंगी सरकार से कुछ सुविधाएँ मिली होंगी।
समस्याएँ तो देखो कोई हल नहीं कर सकता, इंसान खुद अपने आप करेगा। और सरकार को अगर दे भी दोगे तो वो आज हमसे वादा कर जाएगी, कल को वादा पूरा नहीं करेगी। कौन सा वादा पूरा किया? किसी ने किया सरकार ने? नहीं किया।
किसी सरकार ने नहीं किया।
मगर जो खुलासा था कांग्रेस ने करा, वो करा उसने काम। आज किया ना तो उसने खुला लोगों को दिया, रोज़गार भी दिया, हर कारोबार भी दिया।
कांग्रेस ने किया। क्या काम किया कांग्रेस ने आपके हिसाब से?
आज मोदी सरकार क्या दे रही है? इतनी महँगाई नहीं थी। आज इंसान मजबूर किस बात पे है? हमारा देश कितना पीछे हो गया। आज करेंसी नीचे हो गई इस देश की। आपको भी मालूम होगा, आप पढ़े लिखे हो कि कितनी करेंसी हमारी गिर गई और कितने बच्चे मतलब हिंदुस्तान के पढ़ रहे हैं। बताइए आप, कितने पढ़ रहे हैं? और एक सौ चालीस करोड़ की आबादी, डेढ़ सौ करोड़ की आबादी है। बेरोजगार लोग हैं। क्या कभी सरकार ने आके देखा? नहीं देखा। सिर्फ़ झोली फैलाना आती है वोट मांगने। आप ये बताइए मुझे।
आपके यहाँ पे आते हैं नेता वोट मांगने के लिए?
सब आते हैं, सब आते हैं।
क्या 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 कहते हैं वो?
ऐसा कौन सा नहीं है, मोहल्ले का भी आएगा, उधर उधर का भी आएगा। क्या दिया? ये बताइए। अपना वोट उन्होंने अपना काम करते हैं, चले जाते हैं, वादे करते हैं लोगों से बड़े बड़े।
कुछ नहीं
क्या किया? क्या पंद्रह पंद्रह लाख डलेंगे? आज देख लो, वो चाय वही बेचने वाला इंसान आज पूरे देश से चाय बिकवा दी। हाँ, मैं तो ये कहूँगा, पूरे देश से चाय बिकवा दी। क्या दिया?
कौन नेता पसंद है आपको सबसे ज़्यादा? जैसे नरेंद्र मोदी तो आपको पसंद नहीं आ रहे हैं।
नेता कोई भी बैठे, नेता कोई भी बैठे, मगर अपने देश को समझे।
हमारे सबसे अच्छा अखिलेश यादव नेता है
ये समझ लो।
अखिलेश यादव नेता हैं। क्या नाम है सर आपका?
मेरा नाम है मोहम्मद शगीर। हमारे सबसे अच्छा सरकार में नेता जो है अखिलेश यादव। सिर्फ़ यही बात कहेंगे हम।
क्या अच्छा है अखिलेश यादव में?
अखिलेश यादव ने हमारे लिए सब कुछ करा। उन्हें चाइना मांझे बैंड उंड सब लगाया, लेकिन फिर भी जब अखिलेश ये सरकार आई, मोदी सरकार आई, इनने कुछ नहीं करा।
आप भी मांझे का काम देखते हैं?
जी। मैं मांझे का काम करता हूँ, आपसे नहीं, एक बचपन से करता हूँ। मेरे घर घर पे जितने भी बच्चे हैं, इस मांझे के काम से ही रोटी खाते हैं। और आज वो है, आज उनको इतनी परेशानी है, अगर पढ़ने भी जाना तो किताब भी करनी पड़ी उनकी, लेके लेके आना, कहाँ से लेके आए? जब हमारे पहले खिलाएँ क्या लेके आए उनके लिए? तो इसलिए उनसे भी सोचना है, इतने बड़े बच्चे हैं, उनसे भी डोर तनवा लें पहले, क्योंकि भाई खाएँगे कहाँ से वो? अब इन्हें किताबों की ज़रूरत है क्या डोर की ज़रूरत है? इनसे हम किताबें किताबें नहीं दे रहे हैं, इनको डोर तनवा रहे हैं। बताओ डोर तानने ला गई ये?
इतने छोटे बच्चे भी दौड़ तानते हैं।
इतने छोटे बच्चे भी डोर तानते हैं, मजबूरी है हमारी। क्या करें इस बात पे हम? जब भूखे मर रहे हैं तो क्या करें? और सौ डेढ़ सौ रुपये में इसमें क्या हमारा भला हो जाएगा?
अभी घर में बच्चा बीमार हो जाएगा तो कहाँ से कहाँ लेके जाएँगे उसे? डॉक्टर मांगेगा एक लाख दे दो, पचास हज़ार दे दो, कहाँ से लेके आए? अपना मकान है, बेच देंगे, फिर किराए पर रह रहे फिर रहे एक एक हज़ार रुपये किराए के दें, दो हज़ार रुपये किराए के दें, कहाँ से दें?
और जितनी भी सरकारी जितनी भी सरकारी सुविधा है जो सिर्फ़ वो है बड़े लोगों के लिए गरीब लोगों के लिए नहीं होती है।
सौ डेढ़ सौ रुपये की मजदूरी क्या करें हम? इसलिए हमारे लिए सबसे अच्छा अखिलेश अखिलेश यादव जिंदाबाद।
सब बड़े लोगों के लिए सुविधा है सरकारी।
नहीं एक तो जैसे आप बता रहे Chinese Manjha पे बैन लगा है अखिलेश यादव।
जी, Chinese मांझे ने तो हमारे कारोबार को डुबा दिया।
मैं मैं ये समझना चाह रहा हूँ कि क्या खूबी आपको अखिलेश में नज़र आती है?
अखिलेश ने हमारा हमदर्द है, अखिलेश ने चाइना मांझे बैंड लगाया, सब काम करा, जब अखिलेश की सरकार थी, मोदी सरकार आई तो उनने कुछ नहीं करा। अब इस बार लेती है पुलिस और छोड़ देती है और चाइना मांझा वैसे ही बिकता रहता है। अगर चाइना मांझा बंद हो जाए तो हो सकता है हमारे बच्चे ही पढ़ सकते हैं। आज हमारे बच्चों को पढ़ने की कोई उम्मीद नहीं है। पहली बात तो हम पहले रोटी तो खा लें पेट भर के, सवाल तो ये है।
अपने लिए रोज़ी रोटी सुनिश्चित करनी होती है उसके लिए बच्चों को भी काम पे लगाना।
जी जी, फिर बच्चों लगाना पड़ेगा मजबूरी है, बताओ इतने बड़े बच्चे काम करने लगे हैं जो हम करा रहे हैं इनसे।
सरकारी स्कूल की सुविधाएँ यहाँ पे कुछ।
हैं तो हमारे कहने किताबों के लिए पैसे नहीं है, अगर उनको पहुँचाएँ भी हम सोच रहे हैं इससे हमारा सारा बन जाएगा, ये बीस रुपये पैदा कर लेगा, हो सकता है कोई सब्जी ले आएँगे जाके, सब्जी महँगी है, सोच रहे हैं बीस रुपये बच्चों को मिल जाएंगे, पानी पिला रहा है कभी लाके, कभी एक दो चार रील तान दे रहा है, बीस रुपये मिल जाएंगे, हो सकता है वो सब्जी ले आए घर पे जाके। अरे उसके बाद एक सौ तीस रुपये पैदा करके ले गया तो बीस रुपये बोलिए आया तो डेढ़ सौ रुपये में हम लोगों ने खा लिया।
तो ये बताइए ये जब नेता आपके पास आते हैं वोट मांगने के लिए
नेता आते हैं, बहुत बातें करते हैं और चले जाते हैं।
तो आप ये नहीं कहते एक ढंग का स्कूल यहाँ पे?
वो सब कुछ कहते हैं ढंग का स्कूल बनेगा, ये बन जाएगा, वो बन जाएगा, यहाँ ऐसा कर देंगे, वहाँ वैसा कर देंगे, कुछ नहीं करते हैं। सरकार बन गई फिर आना बंद हो गया। अब जो चुनाव होगा फिर आएंगे, फिर आएंगे, अब ऐसा कर देंगे, खट बंद कर देंगे, वो कर देंगे, वो कर देंगे, कुछ नहीं होता है। जिनका बीमारी चल रही है खट पे कभी आज तक बंद नहीं हुआ। जब इलेक्शन आता है तो नेता लोग कहते हैं भाई खट बंद करा देंगे, उसके बाद कभी कुछ नहीं होता है।
अच्छा आप सब यहाँ पे मांझे ही वाले हैं ज़्यादातर है ना?
जी जी,
तो अ, क्या सरकार ऐसा करे एक या दो तीन काम अभी जो मौजूदा सरकार है?
सरकार कुछ ऐसा करे, कोई हमारे मांझे वाले के लिए कोई फैक्ट्री खुलवाए या Chinese Manjha बंद करे ताकि हमारी कोई तरक्की चले।
हम्म,
ऐसा कुछ हो ही नहीं रहा हमारे लिए।
फैक्ट्री खुलवाए।
जी,
तो फैक्ट्री में तो जैसे मशीनों का ज़्यादा काम हो जाएगा फिर तो रोज़गार और
तो हो सकता है हल्के हल्के हम वो भी काम आ जाए, या Chinese Manjha बंद हो जाए तो हमारा ही काम अच्छा हो जाए, हम अपने बच्चों को स्कूल भेजने लगेंगे, वो Chinese Manjha ही बंद नहीं हो रहा है।
हम्म, बताइए भाई आ, आप बताइए क्या करना चाहिए सरकार को?
अखिलेश यादव ने सौ नंबर गाड़ी निकलवाई।
सौ नंबर गाड़ी।
सौ नंबर निकलवाई गाड़ी उनने?
हम्म,
कितनी निकलवाई? सब में टलती है सुविधा के लिए। लेकिन वो किसी को परेशान नहीं करती है राह चलती गिरे को वाले को या किसी बैठे वाले को कितनी को। पुलिस परेशान कर देती है अगर कहीं बैठा हुआ है अगर चल पे कैसा बैठा है उठ यहाँ से भाग ले। ठीक है? अब सौ नंबर यहाँ पे आती है खड़ी होती है लेकिन उन्हें कोई मतलब नहीं। यहाँ ही नहीं वो कहीं भी परेशान नहीं करते हैं। सौ नंबर वाले क्यों उनका पीठ पीछा है? हम उनकी बुराई करें वो कहीं भी परेशान नहीं करते हैं कितनी भी। हाँ वो भी इसकी इजाज़त अखिलेश यादव ने दे रखी है उन्हें अलग से। उनके पास कोई कंप्लेंट आती है तो ही वो जाते हैं। हाँ वरना कंप्लेंट नहीं आती है तो नहीं जाते हैं। और ये जो है इनके पास कोई कंप्लेंट नहीं भी है तो अपनी मजदूरी के लिए चल बे तू यहाँ क्या कर रहा है? तू उसे ले गए पकड़ के उससे पाँच हज़ार ले लिए उसे ले पकड़ के लेगा उससे ले लिए। ऐसा चलता है।
ये एक समस्या है, पुलिस परेशान करती है। अच्छा ये बताइए, मैं तो ये पूछ रहा था कि सरकार क्या करे कि आप लोगों की ज़िंदगी बेहतर हो, बच्चे पढ़ पाएँ?
सरकार अगर ज़्यादा हमारे लिए कुछ नहीं करे तो कम से कम हमारी दिहाड़ी पे ही दो दो सौ रुपये बढ़ा दे।
वो तो मार्केट में
तो अब वो तो नहीं बढ़ा पाएगी, लेकिन वो जो है महँगाई को कम कर दे थोड़ा।
महँगाई को कम करते और क्या चाहिए?
महँगाई कम।
महँगाई कम होना चाहिए। महँगाई कम से कम इतनी होना चाहिए इंसान का हाँ पेट भर जाए बच्चों का पढ़ा लिखा ले। क्या गरीब इंसान का भी दिल है?
देखो महँगाई को अब कम नहीं कर सकते जो लोग, वो यूँ क्योंकि हाथी के दांत जब निकल जाते हैं तो फिर वो अंदर नहीं होते हैं, समझे?
ऐसा नहीं है पैसे वाले का दिल है। पैसे वाले का दिल नहीं है।
अब तेल दो सौ रुपये किलो बिक रहा है, बढ़ तो सकता है, जो घट के एक सौ अस्सी पे नहीं आ सकता, समझे?
अब सबसे बड़ी समस्या ये है
हाँ।
अपने देश को आगे बढ़ाना अपनी जनता को आगे बढ़ाना।
कि ये चीज़ जो है रिलैक्स।
ठीक आते हैं आप।
अब जैसे कि मतलब जो कंट्रोल पर राशन फ्री मिल लिया है, ठीक है, चलो ये राशन फ्री मिल लिया है, सब जगह बांटा, लेकिन दुनिया भर की चीज़ें और तमाम चीज़ों पर कितनी महँगाई है, पेट्रोल के रेट, तेल के रेट, आटे के रेट, सब चीज़ के बढ़े हुए हैं।
हम्म।
अब ये गवर्नमेंट कहाँ से दे रही है? ये सारा चीज़ जो है गवर्नमेंट के पास तो जा रहा है, जितनी चीज़ दूसरी चीज़ों पर पैसे बढ़े हुए हैं, और बाकी ये कोठे से कह दे रहे हैं, जो चावल दे रहे हैं, जो वो दे रहे हैं, जो सब नीचे दर्जे का होता है, जो अलग ही इसकी बुआ होती है, जो आम लोग जो खाते हैं, वैसे लोग खाते हैं, वो अलग चीज़ होती है। और ये सबसे नीचे दर्जे का जो खाना दे रहे हैं, दुनिया भर की महँगाई बढ़ा के, तो उससे आदमी का क्या हो जाएगा? अब मान लो वो गेहूँ मिला तो वो तेल लेने जाएगा तो उसमें पचास रुपये बढ़ती हैं, कोई चीज़ दूसरी लेने गया उस पर बीस रुपये बढ़ती हैं, तो वो औसत तो उससे भी ज़्यादा निकल जाता है ना।
खा लेगा ऐसे कभी भी नहीं खा।
अब मान लो मजदूर आदमी ने किसी ने गाड़ी ले ली है, मोटरसाइकिल ले ली है, फेरी वाले ने या किसी ने भी, तो तेल आज सौ रुपये के लगभग है, एक सौ तीन, एक सौ तीन है फ़िलहाल, तो ये कितना बढ़ गया, कहाँ तक चलाएगा आदमी? अगर मान लो कोई काम वाला आया, उसका थोड़ी देर काम नहीं हुआ तो वो तेल से हाथ धो बैठा।
और आगे जाके गाड़ी पकड़ जा रही है पच्चीस सौ रुपये का उसका चालान हो जा रही है।
समस्या हाँ,
किस चीज़ की गाड़ी पकड़ जा रही है?
अगर गाड़ी हम हम अगर हमने तेल पड़वा भी लिया अपनी मजबूरी में और आगे जाके हम लेके जाना है तो वहाँ पुलिस खड़ा हुई उन्होंने गाड़ी पकड़ ली पच्चीस सौ रुपये का उन्होंने चालान कर दिया। अब हम गरीब आदमी गाड़ी यूँ छोड़ के आए क्या? कहाँ से भर चालान?
नहीं तो वो किसी ट्रैफ़िक नियमों का उल्लंघन होगा ना, ऐसे बिना बात
उन्होंने क्या ये यही आए दोनों चौकी चौकी पे चेकिंग करती है पुलिस रोडों पे चौकिंग करती है गलियों में चौकिंग ये मोटरसाइकिलों की हर रंग की पुलिस चेकिंग कर रही है।
किस चीज़ की चेकिंग करती है? तो ऐसे बिना बात के चालान लगा देते हैं
बगैर बात के चालान लगाए थे यही चालान ये अगर मेरे कहने अगर
लेना है तुमसे और तुम जूते भी नहीं पहने हुए हो तो भी तुम्हारे ऊपर चैलेंज है, बस।
तो करिए चालान।
जब पुलिस चालान करेगी तो वो किसी बात पे भी कर देती है।
सारे कागज़ पक्के हैं, एक चीज़ नहीं है तुम्हारे पास तो भी चैलेंज है।
वो कहते कि वो आपका वो सब वाला वो नहीं है, ये
जूते नहीं है।
मास्क नहीं लगा हुआ तो भी चैलेंज है,
नहीं है, ये नहीं है, वो तो पुलिस देखो अगर चालान करने पर आए तो नहीं रोकेगी।
हेलमेट नहीं है तो भी चैलेंज है।
आज पुलिस से कह दिया कि अच्छे खासे चालान मांगे हैं, अब सबको रोकते हैं, ऐसा नहीं है कि सबके चालान ही काटते हैं, जिसने सौ पचास रुपये दे दिए उसको छोड़ दिया, बाकी तो उनको चालान पूरे करना ही है।
कहाँ से दें? कहीं दे दो तो पाँच सौ रुपये
उनको छोड़ने से बढ़िया उन सबके चालान करो। और सबसे मेन चीज़ ये है, जो मजदूर किस्म के लेबर टाइप के लोग गाड़ी लेके घूम रहे हैं, फेरी वगैरह वाले तो उनको रोकने से फ़ायदा है, उनको रोको जो चालान के काबिल हैं, क्योंकि मजदूर तो वैसे ही है और तुम उनको पकड़ रहे हो जिनसे कोई मतलब ही नहीं है। अब मुझे एक दिन सैटेलाइट पे जो पहले वाला मोड़ है वहाँ पर रोक लिया, मैं हेलमेट लगा के जा रहा, सिपाही ने रोक लिया मुझे। मैंने फ़िलहाल हेलमेट नहीं लगाया हुआ था, उस टाइम पेट्रोल पंप से चला था, तो मैंने हेलमेट लगाया, उनको देख के काफ़ी दूरी से लगा लिया। फिर भी वो मेरे सामने आया, बोले भाई तूने मुझे देख के हेलमेट लगाया है, गाड़ी साइड में लगा। मैंने गाड़ी साइड में लगाई, मैंने कहा सर आप लोगों का अदब करना तो हमारी ज़रूरी है, रोड पे चलेंगे जब आपको देख के लगाया ये काफ़ी नहीं है। बोले तेरा लाइसेंस, मैंने कहा मेरे पास लाइसेंस नहीं है क्योंकि काम धंधा नहीं है जो मैं लाइसेंस बनवाऊँ, इसलिए मैं लाइसेंस नहीं बन पाया। बोले चल तेरा चालान कटेगा। मैंने
लेकिन लाइसेंस तो ज़रूरी है गाड़ी चलाने के लिए।
नहीं सुन लो सुन लो आप मेरी, अब जब कमाई होगी जब भी तो लाइसेंस बनेगा। अब कोई मेरा चचा तो बैठा नहीं है वहाँ पे आईडीओ ऑफिस में जो वो फ्री में बना देगा, कोई नहीं बनाता फ्री में। और सरकारी महकमे में अगर जाओगे आप, आपका काम जब होगा जब आप पैसे दोगे, नहीं टालते रहते हैं, टालते रहते हैं कि आज नहीं। फिर मैंने एक बार कोशिश की थी, फ़िलहाल मेरे पास फिर टाइम नहीं मिल पाया मुझे, क्योंकि मैं तबीयत ख़राब हो गई थी, चक्कर में वो मेरा कैंसिल हो गया।
आपने कोशिश की एक आध दो बार लाइसेंस बनवाने की?
अब मैं दोबारा पैसे इकट्ठे हुए, काम धंधा चले। अब जे दो साल से तो बिल्कुल काम डाउन पड़ा हुआ है। और जब से ये लोग जो बैठे हैं, जब से ये मोदी योगी जो बैठे हैं, जब से तो ऐसा समझ लो, आप खुद समझ सकते हो कि देश में एक पनौती सी आ गई है, क्योंकि हर आदमी बेरोज़गार होता चला जा रहा है।
बहुत बड़ी।
आप ट्रैफिक ले लो, रेलवे ही ले लो, लाल किला ले लो, बैंक के ले लो, सब गिरवी डल लिया है, डला है, ये तो आपकी नज़रों में खुद भी होगा। तो ये चीज़ देश को गरीब करेगी या अमीर करेगी? जो दूसरे देश के लोग आके यहाँ पे फैक्ट्रियाँ डाल रहे हैं, नौकरी नहीं है, लेबर यहाँ पे मारी मारी फिर रही है। आज मजदूर अड्डे पे जाके देखो, जो साढ़े तीन सौ रुपये में जाया करे थे, आज वो तीन सौ रुपये में जाने के लिए तैयार हैं, क्योंकि काम ही नहीं है। एक अगर गाड़ी वाला बुलाने आता है किसी लेबर को, तो उसके सामने दस लोग पहुँच जाते हैं और बल्कि पचास पहुँचते हैं कि हमें ले चलो, हमें ले चलो। तो वहाँ पे जो मजबूर होता है वो कहता है तीन सौ रुपये में दे दो भाई। अब वो पूरे दिन से वहाँ तीन सौ रुपये में उन्होंने मजदूरी करी, उसमें दस बीस पचास वो खुद भी खा लेगा, क्योंकि दोपहर का खाना थोड़ी नहीं लेकर आता है हर आदमी, उसमें खुद भी खाएगा, फिर से काम करेगा। तो ये सारी समस्याएँ जो है ना, सबसे मेन चीज़ ये है कि जनता की तरफ कुछ ध्यान दिया जाए कि ताकि ये महंगाई कम होए, और महंगाई कम होएगी तो सबसे मेन चीज़ ये एक दूसरे से कारोबार की भी
अपनी देश की तरफ़ दिया जाए कि हमारा देश सब में आगे बढ़े। अमेरिका जैसे अब इतने इतने बड़े लोग, नेता लोग बैठे हुए हैं, क्या वो इतने इतने पढ़े लिखे लोग बैठे हुए हैं तो देश को साइंटिस्ट भी लोग चला रहे हैं तो कम से कम वो लोग देखें ना,
कैसे कैसे आगे बढ़ेगा देश बताइए।
इस देश में जो है ना,
क्या इसमें इतनी भूखमरी आ गई हमारे देश में, क्या हम अमेरिका से भी पीछे हैं, कभी पाकिस्तान से पीछे हैं, कभी किसी से पीछे हैं। आज करेंसी इतनी पे गिर गई जो तुम्हारी जैसे मान लो बांग्लादेश से नीचे गिरी हुई है तो काय बात पे गिरी है? क्या तुमने करी है कोई पब्लिक ने नहीं करी? देश को तुम चला रहे हो तो देश को आप समझोगे।
समझ रहे? हाँ। तो
एक आध दो जैसे आप लोगों ने ये तो समस्याएँ बताई, मैं थोड़ा सा ये पूछ रहा था कि क्या किया जाए? एक तो जैसे किसी ने कहा महँगाई कम कर दी जाए, हैं?
ठीक है।
और क्या हो सकता है?
और देखो
देखिए ऐसा है ना कि कभी जब बीजेपी की सरकार नहीं थी ना तो सारे नेता लोग हिसाब से खाया करते थे, एक हिसाब से। और आ, आ, आप मेरे सुन खाते सब थे, खाता ऐसा कोई नहीं है जो खाए ना।
हिसाब से खाया करते थे।
को हाथ नहीं रखा था।
लेकिन आज बीजेपी की सरकार में बीजेपी के सारे नेता जो इतने से थे मतलब पैसे में, आज वो गठरी भर गई है उनकी, सब मोटे हो गए।
मैं थोड़ा उदाहरण से बताइए पहले किस चीज़ का कितना रेट था फिर अब कितना हो गया है?
मतलब पहले तो हर चीज़ का कमी था सर, अब से जिनकी सरकार से पहले जब से नोटबंदी हुई है हर चीज़ का भाव बढ़ता चला गया। और ये सब चीज़ सबसे मेन चीज़ जब तुम्हें मालूम है इस तरीके से नोटबंद,
और इतने लोग गरीब लोग भी मरे नोटबंदी में।
मतलब आप रिश्वत का बता रहे हैं ना मैं जहाँ तक समझ रहा
हाँ हाँ जी
हम्म हाँ
हूँ।
हाँ।
रिश्वत है।
हाँ।
अब सबसे मेन चीज़ ये है कि आज हर काम में रिश्वत चल रही है।
सब में मेन चीज़ रिश्वत चल रही है।
तो रिश्वत के भी रेट बढ़ गए हैं खूब ज़्यादा।
जाहिर सी बात है, जब हम अगर किसी को सौ रुपये दोगे तो नहीं लेगा और पाँच सौ का नोट लोगे तो आराम से हाथ
और पाँच सौ दोगे तो छूट जाओगे। छूट जाएगा।
हाँ वो तो अब महँगाई बढ़
दबा के ले लेगा।
हाँ बस बस।
गई है तो फिर उनके अब वो खर्चे।
और कल एक सरकारी आदमी कह रहा है कि मतलब सरकारी आदमी को बहुत परेशानी हो गई, ये हो गया वो हो गया, तमाम रंग की उन्होंने बातें करी। तो मैंने कहा भाई साहब हमारा क्या होगा फिर, हमारा तो काम भी नहीं चल रहा है, तीन दिन से बोनी नहीं हुई है, आपकी तनख्वाह तो चढ़ी रही है। अब यही चीज़ें चैन बनी हुई है, एक दूसरे का काम चलता है तो सबका चलता है। अब जब किसी काम पे असर पड़ेगा तो वो सभी पे पड़ता है, क्योंकि हर आदमी नौकरियाँ नहीं, नौकरियाँ पच्चीस परसेंट होंगे, बाकी पचास परसेंट लोग बीच के लेबर वाले समझ लो, छोटी मोटी दुकानों वाले, और पच्चीस परसेंट हम लोग आ जाओ बिल्कुल तले के लोग जो रिक्शा चलाने वाले हैं, फेरी करने वाले हैं और तमाम रंग के हैं, जो रास्तों पे ठेले लगाते हैं, समझे नहीं, ये चीज़ें हैं। आज रोड भी चौड़े होने की बात चल रही है, सैकड़ों रोड लोग रोडों पे अपने पेट का बच्चों का गुजारा कर रहे हैं। अब रोड चौड़े हो रहे हैं, किसके लिए हो रहे हैं रोड चौड़े? क्या रईस आदमी आके वहाँ पे मारुति खड़ी करे, क्योंकि उसकी मारुति की दिक्कत नहीं हो रही है, वरना रोड चौड़े करने की क्या ज़रूरत है? किसी का ठेला लगा हुआ है उसको हटाने की क्या ज़रूरत है? अरे बहुत से लोग छोले भटूरे चाट पकौड़ी बेच रहे नहीं बेच रहे हैं, तो वहाँ पे क्या खड़ा करोगे फिर? रोड चौड़ा करके क्या खड़ा करोगे? चाट वालों को हटाके क्या पैदा करोगे? सिर्फ मारुति खड़ी करना चाह रहे हो आप?
तो उनके लिए कुछ और ये तो देखिए रोड का चौड़ा करना और ये सब चीज़ें ये तो ट्रैफ़िक व्यवस्था का एक दुरुस्त इंतज़ाम करना होता है।
नहीं, जहाँ सर समस्या है, नहीं नहीं, जहाँ समस्या है वहाँ करिए।
लेकिन कायदे से सरकार को ये भी करना चाहिए कि जैसे जहाँ से ठेले हटाए हैं तो या तो फिर आप एक ऐसी व्यवस्था पैदा करो जहाँ पे वो जाके कर सकें है ना?
देव हाँ ये बात की आपने।
और फिर जहाँ चौड़ा करने की ज़रूरत है वहाँ पर कहिए चौड़ा आप। क्या आपने मास्टर प्लान कहीं भी घुमा दिया तो ये चीज़ थोड़ी नहीं होती है। अरे जिसका टूटता है दर्द उसको होता है। अब इधर नई बस्ती के अंदर खट के बराबर से लोगों ने मकान बनाए थे, अब से लगभग तीन चार साल पहले हैं, मोमनन बस्ती थी, एकम एक मकान तोड़ के चले गए। आज वहाँ उन्होंने क्या खड़ा कर दिया, क्या कर दिया वहाँ पर? कुछ भी नहीं, खाली परेशान करके चले गए, बेर घरों से भी बेकार करके चले गए। तो उससे उनको क्या नतीजा निकला? सिर्फ ये वही तो है कि जिन्होंने कलम चला दिया वहाँ बैठ के ऑफिस में, बाकी तो लेबर करेगी दूसरे काम। ये उन कलम चलाने वालों को सोचना चाहिए कि सामने वालों को क्या दिक्कत आती है। ये उनको तो कोई दिक्कत नहीं है सर, क्योंकि उनकी सैलरी भी ठीक है, उनके बच्चे अच्छे स्कूल में पढ़ भी रहे हैं, उन्हें किसी बात की दिक्कत नहीं है। लेकिन वो कलम चलाने से पहले एक बार ये सोच लें कि फला जगह कोई मतलब नहीं है, और हम उनके मकान तुड़वा दें तो ठीक है। अब मान लो कहीं रोड चल रहा है, ट्रैफ़िक है, वहाँ रोड चौड़ा करने की ज़रूरत है, ठीक है। या कहीं वैसे तंगी है तो चौड़ा कर दो। अब जहाँ कोई मतलब नहीं है, आप वहाँ पर भी जाओगे तो सामने वाले का दिल दुखता है, क्योंकि ये तो है नहीं कि यहाँ पर आ रहे हैं ये। और भड़काऊ भाषण तो आए दिनों बीजेपी के नेता देते ही हैं।
कैसे भड़काऊ भाषण? थोड़ा एक आध।
अरे आए दिनों आए दिनों आप तो टीवी देखते ही होगे, जिस सब रंग की बातें कर रहे हैं। अब यही चीज़ नहीं, आप सुन लो मेरी, आप खुद टीवी हैं तो इसलिए क्या देखोगे।
मैं नहीं देखता टीवी। आप बताइए।
जैसे कि आप मतलब यही चीज़ है कि भड़काऊ भाषण का मतलब यही है कि वैसे तो भड़काऊ भाषण दे दे रहे हैं आप, लेकिन आप इस चीज़ के लिए भी दो भाषण कि भाई जनता जहाँ गरीब है वहाँ थोड़ी समस्याओं का समाधान करना चाहिए कि ताकि उन लोगों को परेशानी ना हो। अब जैसी आप कहीं जे हिंदू बस्ती होती ना, ये पूरी मोमनन बस्ती है पूरी यहाँ से वहाँ तक, आज इसकी आबादानी बहुत है। तो ये खड़ अगर कहीं हिंदू बस्ती होती ना, यहाँ कचरा पड़ता है तो वो हट चुकी होती, क्योंकि यहाँ हम लोग ज़्यादातर पढ़े लिखे नहीं हैं, क्योंकि शुरू से मेहनत मजदूरी करी। अब यहाँ पे क्या काम था कि जैसी आए दिनों एप्लीकेशन लिख के देता आदमी, आज नहीं कल दूसरा देता, दूसरा देता, दूसरा देता, पढ़े लिखे लोग अपना काम इस तरीके से निकाल लेते हैं। हम लोगों ने ऐसे ही किया था एक बार, बहुत लोग थे, पूरी बस्ती थी, ऐसा किया तो काफ़ी कुछ सामने आया। फिर ऐसा हुआ उन सबके खिलाफ मुकदमा ठोक दिया गया, जिसके कुछ लोग आज भी तारीखों पे जा रहे हैं। तो ये क्या मिला इन लोगों को, जो कलम चलाने वाले लोग हैं उनको क्या फ़ायदा मिला इससे? वहाँ आज भी कचरा ही पड़ लिया है, वो लोग घर बेरोजगार हो गए और वहाँ आज भी कचरा ही है। तो ये उनको सोचना चाहिए कि भाई हम घर में बैठे हुए हैं।
क्या नाम है आपका बताइए?
यही बताएँगे। उसमें एक ऐसा ये जो एक I P S P C S महा अफसर अली नाम है।
नाम क्या है? हाँ।
उसमें एक I P S P C S जो होते हैं महापौर जो होते हैं और नगर आयुक्त आए थे उसमें ये सब खड़ा है ट्रैचिंग ग्राउंड है बहुत बचपन से देखते जा रहे हैं। उसमें जो साइड से लोग रह रहे हैं वो जो है खेतों की ज़मीन थी उसे रिहायशी कर लिया गया। ट्रेचिंग ग्राउंड जहाँ का था वहीं है। इन लोगों ने मोहल्लेदारों ने लोगों ने ना इसमें ऑब्जेक्ट करा था कि भाई हम लोग ये खड़ हटवा दें और नगर आयुक्त से इन लोगों ने अपनी फरमाइश रखी और हाथ जोड़ के निवेदन करा, साबिर सूफ़ी वगैरह बहुत लोग थे। तो उसमें इन्होंने अंधाधुंध मुकदमे कायम कर दिए कि एक आईपीएस की गाड़ी पे पथराव कर दिया, ऐसा कर दिया, वैसा कर दिया।
क्या क्या विनती करी थी तो अंधाधुंध मुकदमे?
भाई ये चाह रहा था कि ट्रेसिंग ग्राउंड खड़ यहाँ से हट जाए ताकि ये लोग जो बदबू सूंघते हैं इससे बाज आ जाएँ, उसका जो गंदा पानी बह के घरों में जाता है उससे निजात मिल जाए।
हाँ।
तो जब इन्होंने इसकी रिक्वेस्ट करी नगर आयुक्त से तो इन्होंने उल्टा मुकदमा नगर आयुक्त ने ठुकवा दिया पब्लिक पे। और उसमें एक ऐसा आदमी हाँ उसमें भीड़ इकट्ठी हुई ना तो भीड़ पर मुकदमा हुआ।
दरख्वास्त करी तो मुकदमे ठास दिए।
और जब पुलिस ने भीड़ पर मुकदमा करा तो उसमें जो एक व्यक्ति था उसे पैरालिसिस हो चुका था काफ़ी दिन पहले। वो भाई भीड़ तो उत्पात, भीड़ का नाम ही उत्पात ही होता है।
क्या भीड़ ने कुछ उत्पात मचाया होगा? हाँ।
नगर आयुक्त की गाड़ी घेर घेर रखी थी, उसको कोई हाथापाई नहीं करी थी, कुछ नहीं करा था। तो अब उसके बाद इन लोगों ने उस आदमी पे पैरालिसिस वाले पे मुकदमा कायम करा। जब विवेचना हुई और उस आदमी को पुलिस पकड़ने गई तो पैरा पैरा पैरालिसिस था पहले से ही, बेड रेस्ट था। तो ये अंधाधुंध मुकदमा ही तो मानोगे आप इसे? एक आदमी पहले से बेड रेस्ट है, फालिस गिरा हुआ है उसके ऊपर और उसका मुकदमे में नाम आ रिया है। तो इस मुकदमे की सच्चाई कितनी होगी ये देख लो। प्लस ये जो भी लोग हैं यहाँ पे हथकरघा वाले हैं, मांझे का काम करते हैं, दिन भर मजदूरी करते हैं, दो ढाई सौ रुपये, तीन सौ रुपये बहुत, इससे ज़्यादा नहीं।
आप भी मांझे का आप आप क्या करते हैं सर?
नहीं, मैं तो नहीं करता हूँ, मेरा ट्रैवल्स का काम है, टैक्सी का।
ट्रैवल्स का काम।
हाँ।
अब ये लोग करते हैं, अब जो चाइना पहना जो भी है, इनसे उसका कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये तो हैंड वर्क करते हैं, अपने हाथों से मेहनत करके बनाते हैं। और अगर इनके हाथों की गहराइयाँ घाव की देखी जाए ना तो ये खाना नहीं खा सकते अपने हाथ से।
हाँ वो एक भाई का नहीं वो तो बता रहे थे मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ कैसे भाई वो खाना खाते होंगे।
अगर ये अपने हाथ से नींबू निचोड़ देंगे ना तो ये चीखेंगे, वो तकलीफ़ पैदा हो सकती है इनके हाथों में।
वही मुझे देखने उस हाँ।
अब ये चाइना वाले ब्रांडेड बेच रहे हैं तो इनका उसमें कोई मतलब नहीं है चाइना, ये तो मजदूर लेवल लेबर क्लास के लोग हैं। चाइना तो इन्हें और बेचारों को डुबो रिया है है ना। ये तो हाथों से बरसों से मेहनत करते हैं, सुबह आ जाते हैं पाँच बजे और चार बजे तक लगे रहते हैं, धूप हो बारिश हो कुछ भी हो, अपने दो मेहनत मजदूरी करते हैं। फिर बाकी भी ले लेते हैं, गरीब होते हैं जो इनका कारखानदार होता है उससे एडवांस ले लेते हैं कि भाई हमें पाँच दस हज़ार रुपये दे दो ताकि अपने घर का उससे मैनेजमेंट चला सके सकें, क्योंकि दो ढाई सौ से तो कवरिंग होती नहीं है, दो ढाई सौ में क्या होता है आजकल। बाकी यही समस्याएँ हैं इन लोगों की। खट की तो बहुत ही बुरी पोजीशन है, खट पे आप जाके देखिए, उसकी वाइट बनाइए जाके। मेंबर हैं यहाँ पर, वो क्वालिफाइड नहीं है, जप्पू भाई बस पढ़े लिखे हैं नहीं, वही वाला चल लिया है, प्रधान पति बैठ रहा है और प्रधान जो है उसकी बीवी है, और वो किसी लायक नहीं है तो प्रधान आदमी बैठ जाता है उसका पंचायत में।
क्वालिफाइड नहीं है।
वो अब तो नियम ख़त्म कर दिया है। खैर बहरहाल कुल मिला के कहने का मतलब यही है कि वहाँ पर जो दुर्दशा है उसका कोई समाधान नहीं है। इन लोगों से मैंने करा भी कहा भी था कि इसमें स्टे लो कोर्ट से, और स्टे लेके इसे बीच में टांग दो, जब कोर्ट में स्टे हो जाएगा तो कूड़ा नहीं पड़ेगा फिलहाल, जब तक वो जगह तलाश ना कर लें। इसका समाधान भी यही है, इसमें झगड़ा और फसाद और दरखास्त दरखास्त देने से कुछ नहीं होगा।
सरकार तो इतना स्वच्छ भारत अभियान चला रही है यहाँ पे स्वच्छ भारत अभियान का कुछ
स्वच्छ भारत, ये नर्क भारत अभियान चल रहा है यहाँ पर तो।
नरक बादर
आप वहाँ पर खड़े नहीं हो सकते, जाके देख लीजिए आप, आप वहाँ पर खड़े नहीं हो सकते।
अभी आप जाओगे, आप वहाँ पे खड़े नहीं हो सकते, इतना बदबू आएगा, समझ लो लोग बीमार रहते हैं। आए दिनों सबसे ज़्यादा बीमार लोग यहीं रहते हैं।
तो आप लोग अपने मेयर वहाँ जो पार्षद हैं या जो आपके लोकल नेता हैं उनसे कह हाँ आपने बताया।
मैंने आपको क्या बताया, ज़फ़र भाई हैं, जप्पू भाई भले आदमी हैं, उन्हें बुरा नहीं कह रही हूँ, लेकिन उनमें इतनी क्वालिफिकेशन है नहीं कि वो उन्हें कहाँ मुद्दा उठाना है। उन्हें ये पता है कि गली खरंजों के लिए ये जगह पास हो गई और इतना पैसा आ गया, इतना बनवा दिया, बात खत्म हो गई। क्या ऑब्जेक्शन कहाँ उठाना है, किस विभाग में उठाना है, आयकर विभाग में उठाना है, नगर निगम में उठाना है या ट्रेजडी में उठाना है, किस विभाग में क्या समस्या लेके जाना है, इसके लिए एक पढ़ा लिखा सभासद होना चाहिए। अब
तो आपके मोहल्ले का आप लोगों का कोई समझदार व्यक्ति होगा जो उनको जाके सलाह मशवरा कर ले।
देखिए भाई साहब, एक चना भाड़ को नहीं भूनता है, और ज़्यादा भीड़ इकट्ठी करोगे तो भीड़ में मुकदमा पुलिस आजकल कायम कर रही है। और आजकल जो ऑब्जेक्शन उठा रही है तो वो तो या तो आतंकवादी ठहराया जा रहा है या वो गलत तरीके से बंद करवा दिया जा रहा है। किसी की कोई मदद, इनकी कौन मदद करेगा? इनको क्या चाहिए? राशन कार्ड से राशन चाहिए, सामुदायिक केंद्र से इलाज चाहिए, इसके अलावा इनकी कोई समस्या नहीं, इनकी कोई कोठी थोड़ी जो किराया दे रही है। नहीं, ये तो गरीब लोग हैं, इन्हें इलाज मिल जाए, राशन मिल जाए, पढ़ाई मिल जाए, स्वच्छ वातावरण मिल जाए, यही तो चाहते हैं। और बेचारे कौन सी दौलत मांग रहे हैं लोग, दिन भर ही मेहनत करते हैं। टोटल यहाँ पे मांझे के कारीगर रहते हैं। देख लो इनकी हैसियत क्या है बेचारों की, किसी पे, किसी के बच्चों पे कुछ नहीं है, किसी पे कुछ नहीं है, क्या है इनके पास? वो छप्पर पड़ा हुआ था देखो, वो मांझे वाले का ये बेचारे का।
ये रह तो रहे हैं मांझे वाले, ये सबील है, इसमें अपना गुजारा बसारा कर रहे हैं, बसर कर रहे हैं बेचारे। हाँ हैं? वो भी इनकी नहीं है, वो भी किसी की मतलब है, ये किराए की नहीं, ये यहाँ से एक लंगर होता है मुहर्रमों में, ख्वाजा कुतुब वालों की प्रॉपर्टी है, या किसकी भी हो, नगर निगम की हो या करबला की हो,
किराए पे ले रखी है।
ना ख्वाजा कुतुब वालों की।
समुदाय की है।
ख्वाजा कुतुब वालों की है।
हाँ।
तो ये बस ख्वाजा कुतुब दरगाह जो है अपनी यहाँ Bareilly में, शब्बू मियाँ हुजूर जो है वहाँ के, वह यहाँ से आके मुहर्रम में लंगर करते हैं, यानी कि तकसीम करते हैं रोटी या हलवा जो भी बांटते हैं लोगों को, तख्त वालों को वो बैठता है।
ख्वाजा कुतुब क्या है ये
उसके बाद यहाँ पर ये लोग बेचारे ऐसी खैर ख्वाही में रह रहे हैं उनकी सरपरस्ती में, कब निकाल देने कोई पता थोड़ी है। इनकी इनसे बाजे वालों से पूरी कंडीशन ही नहीं है Bakarganj में किसी की, और यही वहाँ रह रहे हैं खट पे। भाई खट पे रहते हैं, अब खट पे छप्पर डाल रखे हैं, किसी ने बेचारे ने ज़मीन ले ली है तीन सौ रुपये गज़ के हिसाब से, उसने बेचारे ने ईंटें लगा के बना रखा है, किसी ने कैची, किसी ने छप्पर डाल रखा है, उसमें भी वो मैला बह के आ रही है आज पूरे शहर का। अभी इन्होंने करा भी था उधर नकटिया की तरफ इंतज़ाम, वो हो नहीं पाया क्योंकि आर्मी वालों ने उधर मना कर दिया, क्योंकि वहाँ चील कौवे उड़ रहे थे तो उनकी जेट में प्रॉब्लम आ रही थी। जो बहरहाल कुल मिला के Bakarganj इनको गंदगी का ढेर समझ रखा है और इनकी झेलने की आदत पड़ गई है और ये ऑब्जेक्ट कर नहीं सकते। बेचारे दरख्वास्त देते हैं, वो एक तरफ कोने में फाड़ दी जाती है। आप दरख्वास्त की वैल्यू तो जानते हैं क्या होती है विभाग में।
तो अब की बार जैसे अभी चुनाव आ रहे हैं फरवरी में तो आपके यहाँ नेता वोट मांगने आएँगे आते हैं?
तो चुनाव आने पे जनता ही करेगी भाई साहब फैसला, यही
तो आप लोगों के लिए साफ़ सफ़ाई एक मुद्दा होगा कि नहीं होगा?
बिल्कुल होना चाहिए, महत्वपूर्ण मुद्दा तो यही होना चाहिए, साफ सफाई।
होना तो चाहिए लेकिन आ, क्या होगा मतलब उस पर वोट डाले जाएँगे? कोई नेता है जो
भाई अब ये लोग एकजुट हो जाएं, एकजुट हो के एक जगह बैठें, एक एक अपनी मतलब यूनिटी बनाएं कि हम भाई वोट उसे देंगे जो हमें इस प्रॉब्लम से निजात दिलाएगा, है ना। ऐसा थोड़ी कि बेचारे जाएंगे।
बिल्कुल जहाँ पर कूड़ा पड़ता है ना वहाँ
हाँ।
आपका क्या नाम है भाई?
ताहिर जहाँ कूड़ा पड़ता है वहाँ पर ही घर बने हुए हैं लोगों के जहाँ रह रहा है। इतनी बदबू आती है यहाँ तक आती है अगर अभी हवा उधर से चल जाए इधर को तो आप खड़े नहीं हो सकते। बहुत बदबू आती है आप खाना खाए पलटी कर दोगे आप।
कहाँ पे है यहाँ से कितनी दूर है?
ये यहाँ से करीब दो किलोमीटर है।
एक दो किलोमीटर।
हाँ।
क्या क्या जगह का नाम बताया मैं भूल रहा हूँ थोड़ा।
खट खट।
खट।
हाँ। बहुत ऊंचे पे है यहाँ से दूर से भी नज़र आ जाएगा।
वो खट पड़ता है वहाँ पे इसलिए खट के ही नाम से मशहूर है वो।
और उसके पास में ही घर है।
खट पड़ता है।
हाँ।
खट किस चीज़ को बोलते हैं?
हाँ मतलब कूड़ा कूड़ा कचरा पड़ता है।
कूड़ा को खट बोलते हैं अच्छा।
कचरा कचरा हाँ।
हाँ कचरा पड़ता है वहाँ पर। बहुत बहुत बदबू आती है।
खड्डे थे ना, उसे खड्ड कहने लगे लोग। पहले वहाँ पर खड्डे थे गहरे गहरे, हाँ वहाँ पे पहले मैला पड़ता था, ये जो घरों में होता था ना पहले, अब राइटिंग बन गई, अब वहाँ मैला पड़ता था।
खड्डे थे तो खट कहने लगे। हम्म, हाँ।
अब वहाँ पे उससे इतना ऊंचा ढेर बना दिया जैसे गाजीपुर में बना रखा है, आपने देखा होगा गाजीपुर बॉर्डर पर, बॉर्डर पर हाँ वहाँ लोग रहते हैं।
और वहाँ लोग रहते हैं।
उसका कोई मतलब इकट्ठा करने का कोई सिस्टम नहीं बनाया इन्होंने, दीवार बनाई वो गिर गई, अब तो वो ऊपर से डाल रहा है, नीचे बह के आ रही है, बाकी सारे लोग परेशान हैं। आप खुद जाके देखिए वहाँ पे आपको।
हम खुद जाकर देखेंगे अभी।
हाँ।
चलिए ये हम हाँ बताइए।
सुनिए थोड़ी सी भाई साहब, जैसे कि ये खट जो है ना, जो डॉक्टर तोमर जब मेयर थे तो उन्होंने ये हटवाया था।
हम्म।
तो जो
कब थे डॉक्टर तोमर मेयर?
हो गई लगभग इससे पहले डॉक्टर तोमर ही थे।
इससे पहले।
हम्म, तो उन्होंने ये हटवाया था। तो जो उमेश गौतम का जो कोई यूनिवर्सिटी है उस साइड से हट है, हाँ वो वो चीज़ है।
उमेश गौतम कौन है?
जी हाँ जो आज मेयर हैं
मेरे आज।
आज अभी के मेयर का नाम उमेश गौतम, ठीक।
अभी के मेयर हैं। जी हाँ। तो ये वहाँ पहुँच गई थी तो उन्होंने रिक्वेस्ट करी हुई कि भाई मेरे कॉलेज में लड़के पढ़ते हैं, पचास साठ हज़ार या बीस हज़ार जो भी पढ़ते हैं, उनको दिक्कत है, परेशानी है तो उन्होंने उसकी फिर से यहीं पे कर दी, क्योंकि आज उनके हाथ में पावर है। अब यहाँ सवा करोड़ से ज़्यादा, वो एक सवा लाख से ज़्यादा लोग रह रहे हैं यहाँ पर। तो उनको इस बात की समस्या नज़र नहीं आई कि ये लोग एक बीस हज़ार और सवा लाख, फ़र्क नहीं होता है।
मेन बस्ती में है मेन बस्ती का।
उन्होंने फिर यही कर दिया, इसको कहीं और ट्रांसफ़र करूँ, जो जहाँ पर बिल्कुल हाँ।
भाई साहब बिल्कुल मेन बस्ती में जैसी ये बस्ती है ये कूड़ा पड़ लिया यहाँ पर बिल्कुल मेन बस्ती में। आउट एरिया नहीं है बिल्कुल मेन बस्ती है वो।
हाँ उनको बीस हज़ार लोगों की परवाह थी और यहाँ सवा लाख लोगों की परवाह नहीं रही कि किस तरीके से। और जब ये बरसात का मौसम है, इस तरीके से बीमारी फैलती है उस तरफ़, जब मौतें होने पे आती हैं तो एक सार लगातार होती हैं।
ये यहाँ से कूड़ा
एक सार लगातार कि आज एक हो गई, दो हो गई, तीन हो गई, एक एक दिन में तीन दिन चच्चर मौतें होती हैं उस तरफ़। बहुत बीमारी फैलती है उधर। इधर तो ये है, ज़्यादातर पुरछियाओं की या पुरवाई की हवा चलती है, पूरा पश्चिम की ज़्यादातर चलती है हवा, ऐसे करके कम चलती है। तो इधर तो कम आती है, उसी साइड में जो घर तालाब पर बने हुए हैं उनमें तो ये समझ लो खाना पीना लोगों का दुश्वार हो जाता है। उधर का पानी भी उस चक्कर में ख़राब है, पानी पियेंगे ख़राब तो उससे भी पेट में इन्फेक्शन वगैरह होते हैं। क्यों? हाँ ये समझ लो हाथ धोगे और वो सब वाला शीशा लिया है जिससे कीटाणु दिखते हैं तो हाथ पे कीटाणु दिख जाएँगे, ऐसा पानी है उधर का, क्योंकि पानी में भी कीटाणु होते हैं।
चीज़ को आउट आउट एरिया में होना चाहिए बाहर।
इस चीज़ को तो यहाँ से हटना ही चाहिए था।
बिल्कुल अलग होना चाहिए इस चीज़ को।
रिहायशी इलाके में तो नहीं होना चाहिए उसका।
हाँ हाँ बिल्कुल राइस इलाका है उसमें वहाँ पर है। बहुत ही गंदा सही बात।
हम लोग बस्ती शहर में हैं, आप लोगों की समस्याएँ सुनी, कई चीज़ें हैं। मतलब हम लोगों को कुछ कुछ पता होता है कि जैसे Chinese Manjha वाली समस्या है तो वो हमें पहले भी किसी ने बताया, लेकिन कुछ कुछ ऐसी अनएक्सपेक्टेड सी चीज़ें पता चलती हैं और कई बार समाधान समझ में नहीं आता। जैसे कि इनने बताया कि इनकी आय इतनी कम है यहाँ पे और फिर उसी में अब बच्चों की शिक्षा के लिए पैसा नहीं जुटा पा रहे हैं, वो भाई साहब एक लाइसेंस नहीं बनवा पा रहे हैं, तो ये एक पूरा दुष्चक्र है, इससे कैसे बाहर निकला जाए, इसका समाधान आ, सरकारों को सोचना होगा, आपको भी सोचना होगा, हमें आप कर आपको मिलकर ऐसी सरकारों को चुनना होगा जो इन सब समस्याओं से निजात पा पाएँ। मैं Ayush हूँ, ये Bakarganj इलाका है, मशहूर Manjha बनने के लिए, लेकिन अब कचरे के ढेर के लिए ज़्यादा कुख्यात। चलिए, मैं Ayush हूँ, कैमरे के पीछे जेरी हैं। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।